हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अपने Pharmacy Act 1948 के बारे में। और ये चैप्टर हमारे लिए देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर हमारे एक टॉपिक आता है Pharmacy Council of India, और ये हमारी वही पीसीआई संस्था है जो हमारे पूरे के पूरे एजुकेशन सिस्टम को कंट्रोल करने का काम करती है। कितना सिलेबस होगा, कैसे होगा, कौन सी यूनिवर्सिटी क्या पढ़ाएगी, क्या कुछ नहीं पढ़ाएगी, सारा कुछ कंट्रोल हमारी पीसीआई करती है। तो इसके ऊपर हमारा जो है लगभग हर साल सेवन मार्क्स, फाइव मार्क्स या फिर टेन मार्क्स में हमारा एक क्वेश्चन आता ही आता है, इसके constitution मानी कैसे मिलकर बनी है और इसके फंक्शन क्या है। और अगर कभी नहीं आता है तो किस्मत समझ लो, वरना मोस्टली बार आता है। और अगर ये नहीं आएगा तो आ जाएगा कि write a details note on Pharmacy Act, और इसके ऊपर भी आपको जो है पीसीआई के बारे में बताना पड़ेगा। तो ये यूनिट हमारा मतलब ये पूरा का पूरा हमारा फंडा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर अपनी यूनिट थर्ड pharmaceutical jurisprudence की, और यहाँ पर बेसिकली हमारे तीन चैप्टर हैं। Pharmacy Act हो गया, फिर medicinal and toilet preparation act हो गया, then third हमारा आता है narcotic drugs and psychotropic substance act. तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट हमारा इसमें Pharmacy Act है, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन हमारा आता है, लेकिन इससे तो हमारा एक दो क्वेश्चन हमारे हंड्रेड परसेंट आते हैं Pharmacy Act से। तो इसी को हम यहाँ आज की वीडियो में जो है डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं। अब क्वेश्चन आता है कि आखिर हमको वीडियो पूरी देखनी क्यों है। तो देखो रीजन सिंपल था कि देखो वैसे ज्यूरिस के जो नोट्स वगैरह है वो हमको हर तरफ कहीं ना कहीं मिल ही जाएंगे, और नोट्स भी हमारे ज़्यादा अलग नहीं होते, मतलब आप कहीं भी देखोगे ज्यूरिस की लैंग्वेज लगभग सेम है, तो हर तरफ आपको नोट्स में थोड़ा ही बहुत डिफरेंस मिलेगा, वरना सेम मिल जाते हैं। फिर आखिर चीज़ कहाँ आती है, तो क्वेश्चन आता है कि जो हमारी ज्यूरिस है उसकी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा टफ है। मतलब क्या है कि यहाँ पर आपको ज्यूरिस के नोट्स मिल जाएंगे, लेकिन उन नोट्स की लैंग्वेज आप ऐसे पढ़कर मतलब समझ नहीं सकते कि आखिर ये कह क्या रहा है। तो इसके लिए आपको क्या है कि ये वीडियो आपको पूरी देखनी है, और इसमें हम आपको डिटेल्स में समझाएंगे कि किसमें क्या बात हुई है, क्या होता है, और अगर और हम ट्राई करेंगे कि आपको एक मतलब कहानी की तरह पूरा समझाएंगे, जिससे आप ये पूरी कहानी जो है आप एग्जाम में आकर लिखाओगे। और एक और बात फ्रेंड्स की देखो, आप चाहे मतलब थोड़ी बहुत लैंग्वेज अलग कर देना, लेकिन लिख कर जरूर आना, खाली छोड़कर नहीं आना आपको पेपर वगैरह कोई भी, भी तो आप मतलब कहानी आप समझ लो अभी क्या कैसे है और उसको लिख कर आओगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अपने सिलेबस के बारे में कि आखिर हम यहाँ पर आज इस वीडियो में Cover क्या क्या करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि Pharmacy Act हमारा एक्चुअल में होता क्या है और आखिर इसकी ज़रूरत हमको क्यों पड़ी। Then आती है इसके ऑब्जेक्टिव कि इसको मतलब लागू होगा तो ये हमारे लिए क्या क्या काम करेगा, ये हमारे किन किन चीज़ों को कंट्रोल करेगा। Then हमारी इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आती है पीसीआई के बारे में। डेफिनेशन जो हमारी इसमें वो तो हम मतलब आगे पढ़ते जाएंगे, साथ के साथ Cover करेंगे, लेकिन जो पीसीआई के बारे में हमारा आएगा ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक रहेगा, और इसके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है write constitution and function of PCI, तो पूरा हम इसमें Cover करेंगे, टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग पूरा Cover होगा। Then हमारा इसमें एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है education regulation. तो देखा जाए तो ये भी एक तरह से हमारा पीसीआई का ही पार्ट है, यानी कि पीसीआई का जो हमारा फंक्शन होता है उन्हीं में से एक फंक्शन हमारा education regulation है। तो कभी बार इसके मतलब कभी कभी इसको अलग से भी क्वेश्चन आ जाता है, वरना अगर टेन मार्क्स में आता है तो इसको जो पीसीआई है ना इसके अंदर आप थोड़ी बहुत बातें जो है इस education regulation की भी लिख देना। Then हमारे यहाँ आता है state and joint state pharmacy council, तो कई बार जो है इसके हमारे डिफरेंस पूछे गए हैं, वरना कई बार जो है state pharmacy council के ऊपर क्वेश्चन आता है, इसको भी हम समझेंगे, इसके फंक्शन क्या है, constitution क्या है, सारा कुछ। Then हमारे यहाँ आता है registration of pharmacist, तो इसके ऊपर हमारा क्वेश्चन कई बार आता है, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट क्या होते हैं, आपने देखा होगा दो मार्क्स में कभी आ जाता है।
फर्स्ट एंड सबसेक्वेंट रजिस्टर क्या होता है, फिर रजिस्टर फार्मासिस्ट क्या होते हैं, फिर नाम कैसे हम दर्ज करेंगे फार्मासिस्ट में अपना, फिर उसको रिमूव कैसे करवाएंगे, ये सारी बातें हम जो है यहाँ पर समझेंगे। Then last में हम समझेंगे ऑफेंस एंड penalties के बारे में। तो ये सारी की सारी हम बातें इस वीडियो में करेंगे, तो बस आप जो है वीडियो को पूरा देखते रहना और हम ट्राई करेंगे आपको इतने अच्छे समझाएं कि आप डायरेक्टली जो है एग्जाम में लिख सकें। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर हमारा Pharmacy Act है क्या। तो देखो, हमारी जो पूरी पूरी इंडिया है उसके अंदर हमारा Pharmacy, आपको पता है आजकल तो बहुत इमर्जिंग फेस हो गया है, हर तरफ जो है बढ़ता जा रहा है Pharmacy का सारा कुछ, प्रोफेशन से लेकर सारा कुछ हमारा बढ़ता जा रहा है। तो Pharmacy का जो भी हमारा प्रोफेशन है, यानी कि जो हम काम करते हैं, इवन फार्मासिस्ट हो गए, केमिस्ट शॉप हो गया, या कहीं दवाई बनाने का हो गया, रेगुलेशन हो गया, या कोई इंस्टीट्यूट हो गया, ऑर्गेनाइजेशन हो गया, सारा कुछ जो भी हमारा प्रोफेशन है उस पूरे के पूरे प्रोफेशन को कंट्रोल करने का या उसको चलाने का काम कौन करता है, हमारा Pharmacy Act करता है। नाम से समझ आ रहा है Pharmacy Act, यानी कि Pharmacy का ही एक इंडिविजुअल एक्ट है जो हमारे पूरे के पूरे Pharmacy के प्रोफेशन को रेगुलेट करने का काम करता है। और इसको बनाया ही इस उद्देश्य से, यानी कि इस टारगेट के साथ किया था कि ये हमारे Pharmacy को बेटर करेगा, यानी कि जो Pharmacy की प्रैक्टिस है या जो भी Pharmacy का काम है उन सबको क्या करेगा, ये बेटर करने का काम करेगा। तो यही इसका एक्चुअल में मेन पर्पस था। ये एक्ट हमारा 1948 में पास किया गया था पूरे के पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। किसके द्वारा? जो हमारी राज्य, देखो दो सरकारें होती हैं, आपको याद रखना है, एक हमारी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, एक हमारी होती है स्टेट गवर्नमेंट। आप समझोगे कैसे, तो देखो मोदी जी हमारे वो प्रधानमंत्री हैं, तो वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में आते हैं, मतलब वो पूरे देश को संभालेंगे। अब बात आती है स्टेट गवर्नमेंट की, तो स्टेट में क्या होता है, जैसे यूपी के सीएम योगी हैं तो वो एक स्टेट को कंट्रोल कर रहे हैं, उनका मतलब पूरे दूसरे राज्यों पे या पूरे के पूरे देश पे कंट्रोल नहीं है, वो सिर्फ एक स्टेट को कंट्रोल कर रहे हैं। तो वो हमारे हो गए स्टेट वाले और ये हो गए सेंट्रल। उसी तरह हमारे यहाँ पर ये पास होते हैं, तो एक हमारी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, एक हमारी होती है स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि यहाँ दिए गए हैं इसलिए मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी होगी उसके द्वारा हमारे जो Pharmacy Act है वो हमारा पास किया जाता है। बाकी इस पूरे के पूरे एक्ट में लगभग हमारा जो है पाँच चैप्टर हैं और टोटल फोर्टी सिक्स हमारे सेक्शन दिए गए हैं। लाइट आ गई है, शायद आपको अब थोड़ा अच्छा दिख रहा होगा। तो जो हमारा पूरा Pharmacy Act है उसमें लगभग हमारे जो है पांच चैप्टर हैं टोटल और 46 हमारे सेक्शन दिए गए हैं। उसके बाद बात करें तो ये जो हमारा Pharmacy Act है ये पूरे के पूरे इंडिया में लागू होता है, लेकिन कुछ जगह है जैसे हमारी जम्मू एंड कश्मीर है, वहाँ पर ये अभी तक हमारा इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। बाकी पूरे के पूरे इंडिया में हमारा जो है ये पूरा चल रहा है। बाकी आपको पता है कि मतलब संशोधित होते रहते हैं, सुधार हमारा होता रहता है। तो जो हमारा Pharmacy Act है वो नाइनटीन फोर्टी एट में बना था, लेकिन उसके बाद उसमें एक सुधार हुआ था नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, एक हुआ है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में और एक हुआ है हमारा नाइनटीन एटी टू में। तो ये भी आप कभी याद रखो, कभी मतलब ये चीज़ जो है ना, ये आपके जीपैट पर्पज ले लो, चाहे आप कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम ले लो, चाहे आप सेमेस्टर एग्जाम ले लो, हर किसी में आपके जो है ये चीज़ हमारी काम आने वाली है। तो ये आप समझ गए Pharmacy Act के बारे में क्या है कैसे है। आप समझते हैं इसके ऑब्जेक्टिव, लेकिन इससे पहले समझेंगे कि आखिर हमको इस Pharmacy Act की जरूरत क्यों पड़ी, आखिर इसके पीछे रीजन क्या था। तो अगर हमको पहले रीजन पता चल जाएंगे तो हम ये भी समझ जाएंगे कि आखिर हमारा ये काम क्या करती है पूरी की पूरी Pharmacy Act. तो देखो स्टार्टिंग के टाइम जब लगा उन्नीस सौ बीसवीं शताब्दी चल रही थी, उस टाइम क्या था कि कोई भी हमारे Pharmacy के लिए प्रॉपर लॉ नहीं था, यानी कि कोई भी लॉ नहीं था। इस चक्कर में क्या हो रहा था कि कोई भी हमारी दवा दे रहा था, कैसे भी दे रहा था, कितनी भी दे रहा था, अपनी मर्जी से सारा कुछ चल रहा था। अगर पूरा स्टार्टिंग से समझो तो देखो पहले क्या हो रहा था कि लगभग हमारे तीन से चार गाँव में क्या हो रहा था कि कोई एक ही हमारे वैद्य लोग होते थे।
और इस चक्कर में क्या हो रहा है, देखो एक अनार हो गए हमारे, सौ बीमार हो गए। तो यहाँ पर क्या हुआ, कमी हमारी हर बार पड़ रही थी लोगों को दवा वगैरह के लिए, और कोई बीमार होता तो इमरजेंसी केस में भाई इधर से जाते थे, कोई कोई गाँव में नदी पार करके जाते, नदिया के पार आपने देखी होगी। तो इस तरह क्या हो रहा था, बहुत ज़्यादा हमारा सीन गड़बड़ हो रहा था। तो यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ हमारे फर्जी लोग भी उभर कर आए जिन्होंने क्या किया, दवा देना शुरू किया। अब एग्जाम्पल समझो ऐसा कैसे शुरू हुआ होगा। तो मान लो यहाँ पे एक बंदा था जो आया, यहाँ पर उसने बोला कि इस बैदी हमारे सिर में दर्द होता है बहुत ज़्यादा, तो हमें कोई दवा दे दो। अब ये यहाँ आया, इन्होंने कोई दवा बनाई। अब ये बंदा देखता रहा और पूछ भी लेते बातें करते ये कौन सी दवा कैसी है, तो उन्होंने मान लो ऐसी बता दी, अरे भाई ये वो पत्ती वो पत्ती है। तो यहाँ पर इसे लगा कि अब ये भी हमारा परफेक्ट हो गया। तो अब ये क्या करेगा कि अगली बार मान लो कोई दवा यहाँ लेने आया इनके पास, ये उसको रोके, बोलो भाई क्या हुआ, कि सिर क्या, तो भाई इतना दूर क्यों जा रहे हैं, हम होते हैं। तो इसने क्या किया, वही वाली दवा बना बना के दे दी। अब इसको ये पता है कि कौन सी दवा कैसे दी, लेकिन ये तो नहीं पता कैसे दी जाती है, किस कंडीशन में दी जाती है, मतलब ज्ञान नहीं था, प्रॉपर एजुकेशन नहीं थी, बस इसको ये पता था कौन सी देनी है। और ऐसे में कोई भी डॉक्टर नहीं बनता, आप भी जानते अच्छे से। तो इस चक्कर में क्या हुआ कि लोग मरना ज़्यादा शुरू हो गए। जब लोग ऐसे करने लग गए तो फर्जी डॉक्टरों की संख्या भरी और वो सिर्फ रुपए कमाने के लिए ऐसा काम करने लग गए। तो इन सब सीन में क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा लोगों की संख्या मरने की बढ़ गई और लोग भाई बीमार होने लगे बहुत ज़्यादा। और फिर बाद में क्या हुआ कि जैसे आपको पता था उस टाइम पर क्या हो रहा था, मतलब वर्ल्ड वार वगैरह चल रहे थे, तो बहुत ज़्यादा क्या हो रहे थे, मरीज हो रहे थे। और उन सब केस में क्या हुआ कि ये जितने भी फर्जी डॉक्टर थे, ये इलाज तो कर नहीं पा रहे थे और भाई ऐसे बोल भी नहीं सकते। तो यहाँ पे क्या हुआ, लोग बहुत ज़्यादा मरने लग गए, घायल मरने ज़्यादा लग गए। तो इन सब सीन को जब नोटिस किया गया तो पाया गया कि जितने हमारे ये सारे डॉक्टर्स हैं इसमें आधे से ज़्यादा क्या थे, हमारे फर्जी थे, जिनके पास ना कोई डिग्री, मतलब कुछ भी नहीं था, ज्ञान तक नहीं था, तब कोई डिग्री तो हो नहीं, नहीं लेकिन फिर भी कोई एजुकेशन नहीं थी, बस ऐसे ही दवा दिए जा रहे थे। तो इससे लोग ज़्यादा मर रहे थे। तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए क्या हुआ, हमारा एक एक्ट तैयार किया गया, पूरा का पूरा Pharmacy Act, और इसमें बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन बनाए गए कि भाई कौन दवा दे सकता है, कौन दवा ले सकता है, कैसे हुआ, सारा कुछ हमारा किया गया। और जैसे ही हमारा देश आज़ाद हुआ उसके एक साल बाद, यानी कि 1948 में ही, आप इसको ऐसे याद करोगे, देश आज़ाद हुआ उसके अगले ही साल हमारा क्या हुआ, Pharmacy Act हमारा पास किया गया और ये हमारा पूरा का पूरा तैयार किया गया। और इसका सबसे मेन फंडा हमारा क्या था कि इसको हमारा कंट्रोल करना था Pharmacy वाले पूरे के पूरे सीन को। तो अब समझो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव कि आखिर हमारा जो पूरा Pharmacy Act था वो काम क्या कर रहा है, यानी कि ऑब्जेक्टिव जहाँ भी आए इसका मतलब होता है कि उसका मेन पर्पस क्या था, यानी कि वो हमारा बनाया क्यों गया। तो सबसे पहला और मेन पर्पस क्या था, regulating and raising the status of profession of pharmacy in India. अब आपको जब ये पता है कि जब इतना कुछ होगा भाई, लोग मरेंगे ज़्यादा, जब सीन खराब होगा, तो अब इसलिए बात है इंडिया के प्रोफेशन जो Pharmacy है उसकी थोड़ी बहुत वैल्यू तो गिरेगी, डाउन होगी भाई, स्टेटस नीचे होगा। तो उस स्टेटस को पहले उठाने के लिए हमारी ये Pharmacy Act बनी कि हमारे ये क्या करेगी, पहली बात हमारे जो स्टेटस है प्रोफेशन है Pharmacy का उसको रेगुलेट करेगी, दूसरे नंबर को उसको रेज करेगी, यानी कि जो वैल्यू वगैरह नीचे गिर गई थी उसको उठाने का काम कौन करेगी, हमारी Pharmacy Act करेगी। और उसके बाद हमारा दूसरा आपको कैसे याद रखना है, देखो हमारे जो वो थे भीमराव अंबेडकर, या शायद मुझे याद नहीं पक्का, एक बात कही थी कि अगर आपको अपने देश को या अगर आपको किसी को भी आगे करना है तो आप अपनी क्या कर लो, एजुकेशन को पक्का बना लो, क्योंकि एजुकेशन ही वो चाबी है जो आपको सक्सेस करेगी या कोई भी काम करेगी। तो उसके लिए यहाँ पर क्या हुआ कि दूसरे नंबर पर हमारे Pharmacy Act ने क्या किया, हमारी एजुकेशन को यूनिफॉर्म कर दिया, यानी कि कैसे होनी है क्या होनी है एकदम फिक्स किया और हमारी ट्रेनिंग वगैरह को बढ़ाया। अब देखो लोग जितने थे वो मरे क्यों थे, वो इन लोगों की वजह से नहीं मरे, वो क्यों मरे, क्योंकि इन लोगों को प्रॉपर नॉलेज नहीं थी, प्रॉपर एजुकेशन नहीं थी, काम करना चाहते थे लेकिन नॉलेज प्रोफेशनल एजुकेशन नहीं थी। तो यहाँ पर क्या किया कि हमारे Pharmacy Act ने जो भी हमारी एजुकेशन ज़रूरत होगी हमारे फार्मासिस्ट के लिए या जो भी चीज़ें होंगी वो सब हमारे यहाँ पर क्या की रेगुलेट करना शुरू कर दी। और यहाँ पर एक हमारा पूरा क्राइटेरिया बनाया गया कि कोई भी हमारा बंदा होगा वो कैसे हमारे Pharmacy के प्रोफेशन में एंटर कर सकता है, कैसे अंदर जाएगा, सारा कुछ हमारा तैयार किया गया। और बाकी जो अनवांटेड लोग थे, जो मतलब बिना मतलब के अंदर जाते थे, दवा देने लगते थे, उनको कंट्रोल करने का भी काम किया हमारे Pharmacy Act ने। और इन सब के बाद जब कोई भी हमारा फार्मासिस्ट बन जाता था तो उस बनने बनने के बाद भी जो है उसकी एक्टिविटी को रेगुलेट करती थी हमारी Pharmacy, जो भी हमारा Pharmacy Act है। ऐसा नहीं कि बन गया वो मर्जी से चलेगा, नहीं, क्योंकि यही ये ऐसा काम होते हैं जो हमारे मेडिकल लाइन्स हो गए, जो भी हमारे ऐसे सेंसिटिव केस होते हैं, इसमें मरीजों के मरने की संख्या यानी कि पेशेंट होते हैं वो मर सकते हैं अगर आपने कुछ भी गलत मतलब प्रिस्क्राइब कर दिया तो। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो हमारी गवर्नमेंट है वो इसको क्या करेगी, रेगुलेट करेगी, एक्टिविटी करेगी, क्योंकि गवर्नमेंट के तहत क्या है कि जितने भी लोग हम सब आते हैं वो हमारे उनके एक तरह से क्या है, उनके मतलब पीपल्स हैं, तो भाई उनकी रक्षा करना उनका जो है फ़र्ज बनता है। तो ये सब क्या है, हमको एक्टिवेट मतलब एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने का काम भी हमारी ये करती है। उसके बाद जो हमारी Pharmacy Act है, इसमें हमारी दो चीज़ें आती हैं जो हमारी ये काम कराती हैं। पहली हमारी यहाँ आती है पीसीआई। तो जो हमारी पीसीआई है, Pharmacy Council of India, ये हमारी जो है मतलब इसी Pharmacy Act के द्वारा बनाई गई है। और ये हमारा मेन पर्पज़ क्या है कि हमारी Pharmacy की जो भी एजुकेशन पूरी है उन सबको रेगुलेट करने का काम कौन करती है, हमारी पीसीआई करती है। ये सब आप जानते हुए होंगे, पीसीआई के द्वारा ही सारा कुछ मिलता है। एग्जाम क्वेश्चन पेपर के ऊपर भी आपको लिखा मिल जाएगा पीसीआई वगैरह, ठीक है। फिर हमारी यहाँ आती है state pharmacy council यानी कि SPC. तो देखो ये जो पीसीआई है ये हमारी पूरे के पूरे सेंट्रल की है। सेंट्रल मतलब पूरे के पूरे मतलब जैसे जैसे मोदी जी हो गए हमारे प्रधानमंत्री पूरे देश के है ना, उसी तरह हमारी ये पीसीआई वो पूरे के पूरे देश की है। अब ये जो आती है state pharmacy council, ये एक पर्टिकुलर किसी राज्य की होगी, यानी कि हर एक राज्य की, जैसे यूपी की अलग, एचपी की अलग होगी, मुंबई की अलग होगी, इन सब मतलब मतलब अलग अलग देशों की होगी, अलग अलग हमारी ये state pharmacy council होती है। महाराष्ट्र की, सॉरी मुंबई महाराष्ट्र की हमारी अलग होगी। तो इस तरह ये हमारी पूरी अलग होती है। और इनका काम क्या होता है, ये जो हमारी state pharmacy, इनका सबसे मेन पर्पज़ होता है कि हमारे जो फार्मासिस्ट हैं उनको रेगुलेट करेगी, उनका रजिस्ट्रेशन करेगी। ये भी हमारी करती है, लेकिन ये हमारी स्टेट पे करती है और ये हमारी देन इसको क्या कर देगी, खबर पहुंचाएगी। तो स्टेट वाले हमारे क्या करते हैं, सेंट्रल वाले को पहुंचाते हैं। तो जो पीसीआई हमारे, इसको हम सेंट्रल काउंसिल भी बोलते हैं, कंफ्यूज मत होना। सेंट्रल काउंसिल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये हमारे पूरे के पूरे सेंट्रल की काउंसिल है Pharmacy की, और ये हमारे पूरे स्टेट की होती है, इसलिए इसको state pharmacy council बोलते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए, तो अब आप मेन सब समझ गए कि Pharmacy Act हमारा क्या था, एक्चुअल में हमारे प्रोफेशन को रेगुलेट करा, मतलब ये आप समझ गए 1948 में आया, फाइव चैप्टर है, फोर्टी सिक्स सेक्शन है हमारे, और जम्मू कश्मीर में इंप्लीमेंट नहीं है, बाकी है। और हमारे तीन इसके अमेंडमेंट है, nineteen fifty nine, nineteen seventy six और नाइनटीन एटी टू। मेन काम क्या था, हमारे रेगुलेट करेगा, रेज करेगा हमारे status of profession of pharmacy को, फिर हमारी एजुकेशन वगैरह को संभालने का काम करता है, और वो काम जो होता है हमारे पीसीआई के तहत आता है। और ये सारे फंडे आप समझ गए होंगे कैसे होता है क्या। तो अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट आज की वीडियो का टॉपिक आता है Pharmacy Council of India यानी कि पीसीआई। अब इसके बारे में आपको दो चीज़ें मेन पढ़नी है, एक होता है इसका constitution यानी कि कौन कौन लोगों के द्वारा बना मिलकर बना है, और एक होता है फंक्शन कि आखिर ये हमारा काम कैसे करता है। तो देखो जो हमारी Pharmacy Council of India है, इसको हम पीसीआई शॉर्ट में बोलते हैं। तो ये हमारी एक सेंट्रल काउंसिल होती है, यानी कि हमारे पूरे के पूरे क्या होती है, पूरे इंडिया की होती है, यानी कि पूरे देश की होती है। उसके बाद बात की जाए तो ये हमारी जो है पहली जो हमारी थी वो नौ अगस्त नाइनटीन यानी कि जब हमारा Pharmacy Act बना उसके लगभग एक साल बाद हमारी जो है ये पीसीआई बनाई गई। मैंने आपको पहले ही बोला कि हमारा सेकंड ही काम, यानी कि जो पहला ही मेन काम था वो हमारा एजुकेशन के ऊपर किया गया था। तो हमारी पीसीआई बनाई गई जो हमारे पूरे के पूरे एजुकेशन को कंडक्ट कराती है। बाकी जो हमारे फोर्टी सिक्स सेक्शन थे उसमें से तो सेक्शन थ्री है, उसके तहत हमारे ये Pharmacy Act ने क्या किया है, इसको हमारा बनाया गया है। बाकी ये हमारा क्या करता है, हमारे पूरे में एजुकेशन को रेगुलेट करने का काम करता है, तो ये इसका क्या होगा, मेन काम हो गया, ठीक है। बाकी ये हमारा जो है हर पाँच साल बाद, यानी कि जो हमारी ये Pharmacy काउंसिल पीसीआई है, इसके अंदर हमारे बहुत से लोग आते हैं, लगभग तीस चालीस पचास तक लोग हमारे आते हैं, जो आप आगे आप समझ जाओगे। तो ये हमारे लगभग जो है हर पाँच साल बाद दोबारा हमारे फिक्स होते हैं, दोबारा बनाए जाते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, ये हमारे पूरे एजुकेशन को संभालने का काम करते हैं। अब आपको पता है इतनी बड़ी संस्था है, इतना कुछ काम है पूरे इंडिया का, तो भाई ऐसे तो चलेगा नहीं, तो इसमें लगभग चालीस से पचास लोग हमारे होते हैं। तो अब हमको समझना है इसका constitution, यानी कि कौन कौन हमारे इसमें लोग होते हैं। तो हमारे तीन तरह के इसमें पीपल्स आते हैं, मेंबर्स आते हैं। पहले हमारे होते हैं इलेक्टेड। इलेक्टेड मतलब होता है कि यहाँ इलेक्शन के द्वारा हमारे ये लिए गए हैं, और इलेक्शन हमारे कैसे होंगे आगे आप यहाँ समझ जाओगे। सेकंड हमारे यहाँ आते हैं नॉमिनेटेड। तो नॉमिनेटेड आपको बताओगे नॉमिनी वगैरह भरते हैं, यानी कि किसी ने उनका नाम दे दिया, किसी गवर्नमेंट ने, यानी कि स्टेट ने या सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारे इनका नाम दे दिया कि भाई ये, जैसे मान लो मॉनिटर हो गया, तो कई बार तो मॉनिटर हमारे इलेक्टेड बन जाते हैं क्लास में, भाई जो क्लास रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, सीआर होते हैं, कई बार इलेक्टेड हो जाएंगे। मतलब क्या हुआ कि भाई लोगों ने पूछा किसको चाहते हो, तो भाई हाथ उठवा लिया इसके लिए, ये लोग हाथ उठाए इसके लिए उठाए, तो ये हमारे इलेक्टेड हो गए। कई बार क्या होता है नॉमिनेटेड बन जाते हैं। नॉमिनेटेड मतलब क्या होगा कि मान लो कोई टीचर आया, उसने बोल दिया कि ये उठो फलाने इनके कि आज से तुम मॉनिटर हो, ये उठो कि आज से तुम मॉनिटर हो, वही टीचर ने अपनी तरफ से नॉमिनेट कर दिया उसको, उसको बना दिया, तो ये नॉमिनेटेड हो गए। फिर हमारे आते हैं एक्स ऑफिसियो, तो ये हमारे वो मेंबर्स होते हैं एक्चुअल में जो हमारे किसी में काम कर रहे होंगे गवर्नमेंट में, और वो वहाँ से क्या हो सकते हैं रिटायर्ड हो चुके होंगे, यानी कि वो एक्स ऑफिसर होंगे। अब इनको लिया क्यों जाता है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग होते हैं उनका जो एक्सपीरियंस होता है ना, वो हमारे देश को चलाने के लिए बहुत हेल्पफुल करता है, चाहे हमारा घर हो चाहे कहीं भी हो, हमें अपने बड़ों की बातें जरूर माननी चाहिए। तो वही फ्रेम बनना है कि यहाँ पर हमारे कुछ एक्स ऑफिसियो मेंबर्स भी लिए जाते हैं जो हमारे क्या करते हैं, हमारे इसी पीसीआई के अंदर आएंगे और हमारी जो भी बातें होंगी उनको संभालने का काम करते हैं। तो अब समझना है कि हमारे इसमें कौन-कौन से लोग हैं। तो पहले हमारे जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं, इसमें हमारे लगभग छः ऐसे मेंबर्स आते हैं जो हमारी यूजीसी द्वारा बनाए जाते हैं। यूजीसी हमारी होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो हमारी क्या करते हैं आपको पता है यूनिवर्सिटी वगैरह को मेंटेन करने का काम करेगी। तो उसके तहत हमारे छः मेंबर लिए जाते हैं और उसमें से क्या होगा, लगभग एक हमारे क्या होंगे, टीचर होंगे, किसमें, या तो Pharmacy केमिस्ट्री में या pharmacology में या Pharmacognosy में, यानी कि किसी भी हमारे इंडियन यूनिवर्सिटी क्या होगा कोई ना कोई एक टीचर यहाँ पर जरूर होंगे। तो ये हमारे सिक्स मेंबर लिए जाते हैं यूजीसी के द्वारा, मतलब यहाँ इलेक्टेड किए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक मेंबर हमारे वो हमारे मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया यानी कि एमसीआई, ये देखो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया हमारी और Pharmacy काउंसिल ये दोनों हमारी अलग हैं। जो Pharmacy काउंसिल है ये हमारी एक्चुअल में फार्मेसी को कंट्रोल करने का काम करती है, लेकिन जो हमारी ये मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ये हमारी एक्चुअल में जो एमबीबीएस वाले सीन है, यानी कि जो हमारा डॉक्टरी लाइन का पूरा सीन है मेडिकल वाला, उस मेडिकल चीज़ को ये कंट्रोल करने का काम करती है। तो यहाँ पर एक हमारे एक तरह से कह सकते हैं कि हमारे डॉक्टर्स वगैरह वाले टीम हमारे यहाँ ज्वाइंट होती है। तो यहाँ एक हमारे एम सी आई यानी कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से भी एक मेंबर हमारे यहाँ इलेक्ट किए जाते हैं, चुने जाते हैं। फिर हमारे यहाँ पर एक मेंबर हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, अब दोनों लोग आ गए। यहाँ पर जो मेडिकल काउंसिल चुनाएगा वो हमारा मेडिकल प्रैक्टिशनर होगा और यहाँ जो हमारा फार्मासिस्ट चुनाएगा वो हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होगा, ठीक है। इन दोनों का अंतर मैं आगे आपको बता दूंगा। तो ये हमारे यहाँ पर चुने जाते हैं और ये हमारे हर एक स्टेट से मतलब यहाँ पे आ जाता है। तो ये हमारा मतलब पूरा स्टेट का एक आ रहा है, लेकिन सॉरी एक पूरे कंट्री का आ रहा है, लेकिन जो हमारे ये होंगे ना रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, ये हमारे हर एक कंट्री, जो भी हमारी कंट्री होगी उन सब कंट्री में से क्या होगा, एक एक हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट यहाँ पर आ जाते हैं। तो ये मेनली हमारे यहाँ पे फंडे हो गए। तो यहाँ पर कितने लोग हो गए, छः हमारे यहाँ हो गए, जिसमें से एक हमारा टीचर होना चाहिए, यूजीसी से डिसाइड होना चाहिए। फिर एक हमारे मेंबर हो गए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के, और एक मेंबर हमारे हर स्टेट से हमको चाहिए जो हमारे क्या हो रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हो। तो ये हमारा सीन हो गया। तो यहाँ पर इस तरह देखा जाए तो जितने भी राज्य हैं उसमें से लगभग मान लो तीस ये हो गए, तीस मतलब इतने हो जाते हैं, आप समझ सकते हैं यहाँ। तो ये ज़्यादा हो गए हमारे, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ मैंने शॉर्ट में भी लिख दिया, आपको याद रहेगा। फिर सेकंड हमारे आते हैं नॉमिनेटेड मेंबर्स, मतलब वो ऐसे जो इनको नॉमिनेट किया गया हो। तो यहाँ भी हमारे जो सिक्स मेंबर्स होंगे वो हमारे नॉमिनेट किए जाएंगे, किसके द्वारा, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किए जाएंगे। और उसमें से क्या होना चाहिए, चार हमारे लगभग ऐसे होने चाहिए जिनके पास या तो डिग्री हो या डिप्लोमा हो हमारी Pharmacy के अंदर, यानी कि बिना डिग्री और डिप्लोमा Pharmacy में नहीं होगी उनको नहीं लेंगे। तो एटलीस्ट चार तो हमारे ऐसे मेंबर होने चाहिए जिसके पास हमारी डिग्री और डिप्लोमा होने चाहिए और वो हमारे Pharmacy के प्रैक्टिस में इंगेज भी होने चाहिए, मतलब कोई ना कोई काम वगैरह कर रहे हो। तो ये हमारे हो गए छः मेंबर यहाँ पर। फिर यहाँ पर जो हमारी यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, उसमें से जो भी हमारे लोग आएंगे तो लगभग मान लो हर एक राज्य, तो वहाँ से एक एक रिप्रेजेंटेटिव हमको चाहिए जो उस यूजीसी को रिप्रेजेंट करता है, उसमें से एक चाहिए। और एक हमको चाहिए यहाँ All India Council for Technical यानी कि ए आई सी टी ई। तो देखो अब आपको एक बात पता होगी, जो हमारी Pharmacy एक्चुअल में b pharma वगैरह जो भी होगा, ये हमारा टेक्निकल कोर्स भी है और हमारा मेडिकल कोर्स भी है। मेडिकल क्यों, क्योंकि इसके अंदर दवाइयों के बारे में पढ़ते हैं, और टेक्निकल क्यों है, क्योंकि यहाँ दवाइयाँ बनानी कैसे है, हमारी जो मशीन्स हो गई ये सब, तो ये हमारे कहीं ना कहीं टेक्निकल में आ जाते हैं। तो इसलिए ये जो हमारा है ये हमारा एक टेक्निकल कोर्स भी है, दोनों ही तरह का हमारा ये कोर्स आ जाता है। तो टेक्निकल कोर्स होने की वजह से यहाँ पर जो हमारा All India Council for Technical Education यानी कि ए आई सी टी है, वो भी हमारी आ जाती है। आप लोगों ने देखा होगा कॉलेज के आगे लिखा होता है अप्रूव्ड बाई ए आई सी टी ई या अप्रूव्ड बाई पी सी आई, तो ये हमारी बेसिकली फंडे होते हैं। फिर हमको एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट चाहिए हर एक स्टेट से, जो हमारा स्टेट गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा हमारे नॉमिनेशन में भी, यानी कि यहाँ पर हमारे इलेक्टेड भी चाहिए और यहाँ पर हमको क्या चाहिए, वो भी चाहिए, मतलब नॉमिनेटेड भी चाहिए। और दोनों ही केस में क्या होगा, हर एक स्टेट से हमको एक एक चाहिए। तो ये हमारा बेसिकली यहाँ पर सीन हो गया। और थर्ड हमारे आते हैं एक्स ऑफिस मेंबर। तो यहाँ तीन चीज़ें आती हैं वो आपको याद रखनी है। पहला आता है Director General of Health Service, तो आप यहाँ पर एच एस लिख लो याद करने के लिए, डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विस। फिर यहाँ director of C D C D L यानी कि central drug laboratory C D L हो गया, और द ड्रग कंट्रोलर यानी कि डी सी। तो ये हमारे तीन लोग यहाँ पर बेसिकली हो गए। अब अगर शॉर्ट में याद रखो कैसे कर सकते हो कि हमारे जो पीसीआई है उसमें तीन तरह के लोग हैं, elected, nominated, ex officio. Elected जो हमारे इलेक्टेड मतलब चुने गए हैं दोबारा, नॉमिनेटेड जो हमारे गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट किए गए हैं, एक्स ऑफियो जो हमारे रिलीज मतलब रिटायर्ड हो चुके हैं उनको यहाँ वापस लिया गया। इलेक्टेड में छः मेंबर लिए हमने यूजीसी के, जिसमें से एक हमारा टीचर होना चाहिए हर हाल में, एक हमने मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से लिया और एक हमने स्टेट से लिया, state pharmacy council से, हर एक कौन सा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट लिया हमने। फिर नॉमिनेटेड में हमने छः लोग लिए अपने यूजीसी के, और मतलब उसके लिए हमने ये हमारे मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव किया गया छः लोग, जिनमें चार हमारे डिग्री और डिप्लोमा धारक होने चाहिए जिनके पास B Pharmacy या डिप्लोमा डी Pharmacy वगैरह हो। फिर एक एक हमारे लिए गया, एक हमारा यूजीसी से, एक हमारा एआईसीटी से लिया गया, देन हमारे यहाँ पर एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हर एक स्टेट से लिया गया यहाँ पर। तो ये हमारे नॉमिनेटेड होंगे और ये और ये वैसे सेम है, ये हमारे इलेक्टेड हैं, ये हमारे नॉमिनेटेड है। फिर एक्स ऑफ हमारे तीन चीज़ें आती हैं, director general of health service, director general sorry director of CDL यानी कि सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी, और direct drug controller of India यानी कि डीसी ऑफ इंडिया। तो ये हमारे बेसिकली यहाँ पर पीसीआई का पूरा हो गया और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्टली टाइम हमारे एग्जाम में आता है। अब जो हमारा पीसीआई होगा तो देखो जैसे हमारा क्लास पूरी तैयार हो गई, लेकिन उसको चलाने के लिए कोई मॉनिटर या सीआर होता है, उसी तरह यहाँ पर हमारे चलाने के लिए कुछ प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट भी होते हैं। और ये जो हमारे पीसीआई के जितने भी मेंबर्स हैं ना, उन्हीं के अंदर से इलेक्ट किए जाते हैं। अब जैसे आपने मूवीज़ में देखा होगा ना, पूरा इस तरह से हमारी पूरी चेयर बैठी होती है, पूरा का पूरा एक मतलब यहाँ पर लोग बैठे होते हैं पूरे एक हॉल में, ऑफिस में, और इस तरह से, और यहाँ पर एक हमारी चेयर खाली होती है। तो ये हमारे क्या करते हैं, आपस में डिसाइड कर लेते हैं कि भाई इतने होनी चाहिए, दो से तीन लोग हमारे यहाँ चुने जाते हैं, फिर उसको इलेक्ट कर लेते हैं ऐसे हाथ बजा के, थम थम, इसके लिए मेरा हाथ है, इसके लिए मेरा है। तो इस तरह हम क्या करते हैं, फाइनली अपने प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट चुन लेते हैं, जो हमारे इस पूरे को क्या करेंगे, कंट्रोल करेंगे और थोड़ा बहुत अपना ओपिनियन देंगे। तो ये हमारे इस तरह से बनते हैं और ये हमारे ऑफिस को पूरे पाँच साल के लिए संभालते हैं जो हमारा होता है। और अगर बीच में कोई दिक्कत होगी निकल भी सकते हैं, रिजाइन भी दे सकते हैं और दोबारा भी आ सकते हैं। और इनको ये भी हक होता है कि ये अगली बार जो रीइलेक्शन होगा पाँच साल बाद, उसमें भी दोबारा से पार्टिसिपेट ले सकते हैं। तो ये कुछ बातें थी हमारी इनकी। अब बात करते हैं यहाँ पर एक हमारी होती है पीसीआई के बाद आती है द एग्जीक्यूटिव कमेटी. तो ये भी हमारी पीसीआई की ही कमेटी होती है जो हमारे पीसीआई द्वारा बनाई जाती है। अब इसमें हमारे कुछ एक्स ऑफियो मेंबर्स में हमारे आते हैं वाइस प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट हमारा बनता है चेयर ऑफ मैन ऑफ कमेटी, जो कमेटी का चेयरमैन होता है वो हमारा प्रेसिडेंट यहाँ पे बनता है। और जो हमारी पूरी पीसीआई बनी थी उसमें से पांच अलग लोग हम और लेते हैं जो हमारे पीसीआई के अंदर से ही इन्वॉल्व होते हैं। तो यहाँ पर टोटल सात से आठ लोगों की टीम बन जाती है, पांच मेंबर बन जाते हैं, फिर एक प्रेसिडेंट होगा, वाइस प्रेसिडेंट होगा। तो ये सब लोग क्या करते हैं, ये हमारे पीसीआई के जो भी काम होते हैं उसको करने का काम करेंगे। जैसे मान लो कहीं पर रेड लगानी है या कहीं पर कुछ चेक करना है, कहीं कुछ इंस्पेक्ट करना है, तो ये सब काम हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी करेगी। कोई बंदा ऐसा है जिसको मतलब डर लग रहा है कि इसने रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हमारा गलत हो गया या कोई भी चीज़ हो गया, तो उसको भी हमारी ये पीसीआई देखेगी। कोई इंस्टीट्यूट वगैरह हो गया जिसको कोई संभाला, तो हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी हमारी ये देखती है। तो इस तरह हमारी ये काम करती है। मतलब ये हमारे को जनरल और स्पेशल पर्पज के लिए बनाई जाती है हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी। इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने यहाँ बता दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है फंक्शन ऑफ पीसीआई, यानी कि हमारे पीसीआई काम कैसे करती है। तो यहाँ पर सबसे ही मेन पर्पज हमारा होता है कि हमारा जो फार्मासिस्ट हम बनेंगे, लोग बनेंगे, उसके लिए सबसे मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम एजुकेशन हमको क्या चाहिए। जैसे अगर किसी को Pharmacy बनना है तो B Pharmacy तो एक्चुअली चाहिए, डी Pharmacy चाहिए। तो इस तरह की हमारी मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन हमारी किसने डिसाइड की, हमारे पीसीआई ने डिसाइड की। सेकंड आता है कि आखिर जो पढ़ रहे हैं उसके लिए कौन सा कोर्स चाहिए, स्टडी कितनी चाहिए, एग्जामिनेशन कौन कौन से होने चाहिए, ये सारा अप्रूवल भी हमारा पीसीआई ही यहाँ पर देता है। उसके बाद कौन से टाइप का या ड्यूरेशन ऑफ कौन सा चाहिए हमको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए। आपको पता होगा फोर्थ के बाद मतलब एक हॉस्पिटल ट्रेनिंग होती है, फिर एक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होती है। तो ये सभी हमारी जो पीसीआई ही डिसाइड करती है कौन सी ट्रेनिंग कैसी होनी चाहिए हमारे रेगुलर कोर्स के अंदर जो आती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ बात की जाए तो जो हमारी बाकी की कंट्री है वो हमारी पीसीआई के रूल्स को फॉलो कर भी रही है कि नहीं, यानी कि जो हमने ये बना दिया एक्चुअल में फॉलो कर भी रही है, उसको भी क्या करेगी, इंश्योर करेगी कि वो कर रही है कि नहीं। और इसके लिए क्या करती है पीसीआई हमारी एक education regulation बनाती है, यानी कि हमारी ER बनाती है जो हमारी ये सारे के सारे काम करेगी, और हमारी जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है ये भी हमारी इन चीज़ों में हेल्प करेगी। तो देखा जाए ओवरऑल सारे ही लोग हमारे मिलकर काम करते हैं, कैसे क्या होगा अब आप लोग जो है एक बार फिर से देख लेना, अगर आपको कुछ भूल रहे हो बस कंफ्यूज मत हो, सारी कहानी की तरफ याद करते रहो कैसे क्या काम करा था सारा कुछ, ठीक है। तो यहाँ हो गया। तो अब यहाँ पर जो पीसीआई है वो हमारी एक चीज़ और बना दी, जिसको हम क्या बोलते हैं ER, यानी कि education regulation. तो जो ER है हमारी वो एक्चुअल में पीसीआई के अंदर द्वारा ही बनी गई है, जो हमारी एजुकेशन को ही कंट्रोल करने का काम करती है। तो यहाँ पर आपको कुछ फंक्शन देखेंगे तो यही सेम फंक्शन हमारे पीसीआई के होंगे और यही सेम फंक्शन आप जो अपने education regulation के अंदर भी लिख सकते हैं। तो पहली बात कि जो भी हमारे एजुकेशन स्टैंडर्ड होंगे फार्मासिस्ट के लिए जो भी बनाए गए हैं उन सबको मतलब क्या बोलेंगे हम यहाँ पर, education regulation बोलते हैं। यानी कि आप एक चीज़ समझ गए, education regulation कुछ नहीं है, बस हमारे जो भी रूल्स रेगुलेशन हमारे स्टडी के यानी कि एजुकेशन रिलेटेड बनाए गए हैं फार्मासिस्ट लोगों के लिए, वो हमारा education regulation कहलाता है। अब यहाँ पर और भी कुछ फंक्शन पढ़ो तो पहला हमारा आता है approval of institute and withdrawal of approval. अब आपको पता होगा जो पीसीआई होती है वो कोई भी अगर इंस्टीट्यूट हमारी, तो अगर वो पीसीआई को फॉलो नहीं करती है या पीसीआई के अंदर नहीं आती है, अप्रूव्ड नहीं है, तो उसका लोगों मतलब इतना मान नहीं होता, वो चलती वगैरह भी नहीं है, तो उनको पीसीआई का अप्रूवल लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर पीसीआई का अप्रूवल लेने के लिए कुछ कहानी है। पहली क्या होती है, कोई भी मान लो इंस्टीट्यूट है तो उसको जो भी क्राइटेरिया होता है फिक्स वाला वो पहले अपने तैयार करती है अपने आप को, फिर वो एप्लीकेशन फिल करती है पीसीआई के लिए कि आओ भाई हमारे में मतलब आप हमको जो है अपना वो दे दो, अप्रूवल दे दो कि हमारी यूनिवर्सिटी पीसीआई फॉलो हो जाएगी, सारा कुछ हो जाएगा। तो उसके लिए क्या होगा, वो एप्लीकेशन भरेंगे। उसके बाद जो पीसीआई होती है वो अपनी एक एग्जीक्यूटिव टीम बनाएगी इस ER के साथ मिलकर, इनके education regulation के साथ मिलकर, और वो क्या करेंगे, वो इंस्पेक्ट करेंगे हमारे उस इंस्टीट्यूट को। और मान लो अगर उन्हें पूरा का पूरा सब ठीक लगता है, इंस्टीट्यूट वगैरह हमारी फिट लगती है, देन वो होंगे यहाँ पर अप्रूवल देंगे। और जब पूरा का पूरा वो अप्रूवल दे देते हैं उसके बाद वो क्या करेंगे, डिक्लेयर करेंगे एक ऑफिशियल गैजेट में कि ये इंस्टीट्यूट हमारी पीसीआई द्वारा अप्रूव्ड है। अब बात आती है कि आखिर ऑफिशियल गैजेट क्या है हमारा। तो देखो जैसे मान लो आप लोग हो, जैसे हम है, मान लो मुझे है, तो मुझे कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन देनी होगी आप लोगों को तो मेरे पास क्या ऑप्शन है, एक है हमारा telegram group जिसमें आपको बता देता हूँ, एक हमारा है जो कम्युनिटी पोस्ट होता है हमारे यूट्यूब चैनल उस पर बता देता हूँ, या मैं डायरेक्टली आपको यूट्यूब पर वीडियो के थ्रू बता देता हूँ। तो यहाँ मेरे पास ये जो तीन चार चीज़ें हैं ये हमारे लिए एक तरह से ऑफिशियल गैजेट हो गई, यानी कि हम यहाँ पे क्या करेंगे पूरे के पूरे आप सभी लोगों को बता सकते हैं कि भाई हम क्या कर रहे हैं, आगे हमारा रूल क्या है, कैसे क्या है, सारी की सारी चीज़ें। सेम फंडा हमारा होता है गवर्नमेंट के लिए कि उनके जो ऑफिशियल गैजेट्स होते हैं वो वो चीज़ें होती हैं जिसके द्वारा क्या करते हैं कि वो लोगों को बताते हैं कि भाई ये इंस्टीट्यूट क्या होगी, हमारी अप्रूव्ड हो गई। तो उसके लिए जैसे ट्विटर हैंडल हो गया हमारे सबसे इंपॉर्टेंट, फिर कोई न्यूज़ चैनल्स हो गई, या जैसे आपको याद होगा मोदी कभी कभी जब लॉकडाउन लगा था तो एकदम न्यूज़ चैनल पर आते थे नेशनल वाले पर, तुरंत बताते थे कि पूरे देश में इतनी तारीख को ये लॉकडाउन होगा वो होगा। तो ये सब हमारे एक तरह से ऑफिशियल गैजेट हो गए, यानी कि लोगों तक सारी इन्फॉर्मेशन को पहुँचा देना एकदम खुले तरीके से। तो ये हमारे क्या हो गए, ऑफिशियल गैजेट्स हो गए। तो यहाँ पर एकदम डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि हाँ अब हमारी इंस्टीट्यूट क्या हो गई, अप्रूव हो गई। तो ये हमारा होता है पूरा अप्रूवल ऑफ इंस्टीट्यूट, और इसके बारे में आप कहानी बना के लिख सकते हो, मैंने चीज़ें आपको बता दी हैं, ठीक है। तो ये हमारी जो भी होंगे ये हमारी इसको फॉलो करेंगे। और उसके बाद होता है हमारा एक विदड्रॉवल ऑफ अप्रूवल। अब मान लो कि हमारी इंस्टीट्यूट का अप्रूवल मिल गया, सारा कुछ फर्स्ट क्लास चल रहा है, लेकिन किसी सीन में क्या हुआ कि हमारी जो education regulation है जो हमारी होती है ये ER होती है, या जो हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी या पीसीआई के, ये सब मिलकर काम करते हैं। तो ये हमारे कई बार क्या है, इंस्पेक्ट करते हैं एकदम, या मान लो किसी ने कोई शिकायत लगा दी कि भाई ये कॉलेज अच्छे से काम नहीं कर रहा या ये यूनिवर्सिटी अच्छे से काम नहीं कर रही है या कोई भी इंस्टीट्यूट अच्छे काम नहीं कर रही, तो वहाँ पर ये हमारी क्या करते हैं, इंस्पेक्ट करते हैं। और इंस्पेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, सारा कुछ देखेंगे। अगर उन्हें कुछ भी इनसफिशियंट लगता है, वहाँ पर कोई भी चीज़ की कमी लगती है, कुछ भी लगती है, तो वो क्या करेंगे, वो जो उनका अप्रूवल दिया हुआ था पीसीआई को, उस अप्रूवल को वापस कर लेते हैं और उसी को हम क्या बोलते हैं, विदड्रॉवल ऑफ अप्रूवल। यानी कि यहाँ पर जो उन्होंने अप्रूवल दिया था इस सेल्समैन इंस्टीट्यूट को, वो उन्होंने वापस ले लिया। कब लिया, जब उन्होंने पहले इंस्पेक्ट किया, इंस्पेक्ट करके सारा कुछ पता लगाया, अगर कोई कमी निकली तो ले लिया। और इंस्पेक्ट कब किया, या तो वो डायरेक्टली भी कर सकते हैं या किसी ने कभी कोई शिकायत लगाई, कोई मतलब कंप्लेंट वगैरह आई, तब वो जाके इंस्पेक्ट करेंगे। तो ये सब सीन हमारे होते हैं। तो अगर आपके भी कॉलेज यूनिट में कोई प्रॉब्लम है तो आप चाहो डायरेक्टली पीसीआई वगैरह को कॉन्टैक्ट कर सकते हो, कोई भी उनका नंबर का भी मिलता है, कोई लेटर वगैरह लिख के भेज दो सारा कुछ, अगर कोई ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो, वरना सारा कुछ चलता है, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा सारा का सारा यहाँ पर फंडा हो गया। और इन सब में जो हमारी हेल्प करता है कौन करता है, ER यानी कि एजुकेशन एजुकेशन रेगुलेशन और हमारी यहाँ पर एग्जीक्यूटिव कमेटी। तो ये भी चीज़ आपको यहाँ पर क्लियरली हो गई होगी, ठीक है। बाकी यहाँ पर और भी फंक्शन हमारे पीसीआई के कि जैसे मान लो कोई भी हमारा ऐसा बंदा है जो फॉरेन से क्वालिफाई होकर आया है, तो आपको पता होगा अगर कोई फॉरेन से क्वालिफाई होकर आया है तो उसको डायरेक्टली इंडिया में वैल्यू नहीं मिलती है। इंडिया के लिए उनके क्या होते हैं, कुछ हमारे एडिशनल टेस्ट होते हैं, जैसे मैनिपुलेशन वगैरह चीज़ें होती हैं हमारी, तो वो भी यहाँ पर उनको क्वालिफाई करना पड़ेगा, देन ही वो जो है इंडिया में एलिजिबल होंगे फार्मासिस्ट के रूप में। तो ये हमारा एक्चुअली एक टेस्ट होता है जो हमारा पीसीआई द्वारा कंडक्ट करता है, पीसीआई इसको मेंटेन करता है। फिर हमारे यहाँ पर आता है to compile and maintain central register of pharmacist. तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें क्या हो रहा है देखो यहाँ पर नाम से समझो क्या है, सेंट्रल रजिस्टर ऑफ फार्मासिस्ट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हर एक जो हमारा पूरा का पूरा देश है उसमें जितने भी फार्मासिस्ट हमारे, उन सब फार्मासिस्ट का क्या होता है, एक रजिस्टर होता है। तो उस रजिस्टर में क्या होता है, उनका नाम लिखा होता है। जैसे मान लो हम लोग जब डिग्री कंप्लीट कर लेंगे फिर हमारी ट्रेनिंग वगैरह होगी, और जब ट्रेनिंग वगैरह सारा कुछ हो जाएगा देन हम जो है लखनऊ या कहीं भी जाएंगे और वहाँ जाके क्या करेंगे, हम अपने आप को रजिस्टर्ड करवाएंगे कि हाँ हम फार्मासिस्ट हैं, और उसके लिए हम एप्लीकेशन वगैरह देते हैं, जो भी फीस वगैरह होती है वो देते हैं और सारा कुछ फिल कर देंगे। देन हमारा कुछ टाइम बाद क्या होगा, रजिस्ट्रेशन होगा। देन हम जो है हम अपने नाम के आगे फार्मासिस्ट लगाएंगे कि हाँ हम फार्मासिस्ट हैं। केवल डिग्री कंप्लीट करने से काम नहीं होता, हमको जो है अपने आप को रजिस्टर भी करवाना पड़ता है। तो वो जो हम रजिस्टर करवाते हैं वो हम सेंट्रल रजिस्टर के अंदर करवाते हैं, जो हमारा क्या होगा, सेंट्रल नाम से समझ रहे हो क्या है, सेंट्रल मतलब क्या है, पूरे देश का एक रजिस्टर होगा फार्मासिस्ट का, एक ही नहीं होता, मतलब बदलते रहते हैं, बहुत सारे होते हैं। तो उनके अंदर क्या करना है, हमको अपने आप को रजिस्टर करवाना होता है। तो ये पूरा क्राइटेरिया होता है और इसको मेंटेन कौन करता है, हमारा पीसीआई करता है। और पीसीआई करने के लिए कुछ हमारा रजिस्ट्रार वगैरह होते हैं, ड्यूटी वगैरह सबको मिलती है, तो वो अपना यहाँ पर काम करते हैं। और ये हमारा अपडेट क्या होता है, टाइम से अपडेट वगैरह होता रहता है। तो ये बेसिकली होता है। अब ये हमारा ऑनलाइन वगैरह भी काम हो जाता है। तो ये बेसिकली हमारा हो गया to compile and maintain central register of pharmacist. और ये तभी करेंगे किसी को रजिस्टर जब उसकी मतलब अठारह साल पूरा होगा, उसकी डिग्री डिप्लोमा सब कंप्लीट होगा, उसने टेस्ट वगैरह क्वालिफाई किए होंगे, फेल वगैरह नहीं होगा, सप्ली वगैरह नहीं होंगे, सारे को जब देख लेंगे तभी वो जो हमारा इसमें रजिस्टर किया जाएगा। फिर हमारी एक और चीज़ आती है मेंटेन Registration of Pharmacist. तो फार्मेसी को कैसे रजिस्टर करेंगे, तो देखो इस वाले टॉपिक को हम आगे पढ़ेंगे क्योंकि हमारे डिटेल में ये दिया गया है। तो ये बेसिकली कुछ हमारे फंडे थे जो हमारे पीसीआई के तहत होते हैं। अब देखो यहाँ पर आपको ये ये वाले फंडे थे, ये हमारे पीसीआई के तहत आते हैं, ये भी आते हैं, लेकिन ये हमारे जो ER है यानी कि education regulation है उसके अंदर भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको डबल मेहनत नहीं करनी, अगर आपको ER वाला आ जाता है तो आप इन सब चीज़ों को जो है यहाँ पर लिख सकते हैं, क्योंकि ये सारे काम हमारे education regulation द्वारा मेंटेन किए जाते हैं। तो अब हमारे यहाँ सिलेबस के तहत हमारा क्वेश्चन आता है नेक्स्ट education regulation. पीसीआई का जो था मैंने आपको बता दिया, और इतने में आपको जो है टेन मार्क्स बड़े आराम से मिल जाएंगे। यहाँ से आप इतना लिखोगे, ये सब लिखोगे, ये लिखोगे, यहाँ लिखोगे और ये मिलोगे, यहाँ तक मिल जाएगा। और अगर और भी ज़्यादा लिखना हो, कम लगे, तो आप इसको भी यहाँ पर डिनोट कर सकते हो education regulation, क्योंकि ये भी हमारा पीसीआई के अंदर ही आता है। तो education regulation हमारा पहले एक और बनाया गया था, लेकिन हमारा जो लेटेस्ट है वो 1991 में बनाया गया था। तो ये हमारा अप्रूव किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत, और इसको बनाने का काम कौन करता है, हमारा पीसीआई करता है, यानी कि पीसीआई के द्वारा ही हमारा ये education regulation बनाया गया है। और education regulation का सबसे मेन फंडा हमारा क्या होता है कि ये हमारे मिनिमम क्वालिफिकेशन को मतलब मेंशन करता है कि किसी भी फार्मासिस्ट बनने के लिए क्या क्या चाहिए, कैसा चाहिए, सारे की सारी बातें। तो अब बात करते हैं इसके फंक्शन के लिए। देखो इसमें कोई constitution नहीं है क्योंकि ये हमारे पीसीआई द्वारा बनाया गया है, एक मतलब एक तरह से अलग संस्था समझ सकते हो जो हमारी पीसीआई और एग्जीक्यूटिव कमेटी द्वारा मेंटेन की जाती है। अब इसके फंक्शन समझो क्या कैसे है। तो पहला फंडा ये आपको दिख जाएगा minimum standard of education required as pharmacist. तो ये आप पीसीआई वाला मेरे पर लिख गया, आप चाहो तो लिख दो, गलत नहीं है वैसे ही हमारा। फिर यहाँ से आता है हमारा मेन फंडा इसका education regulation का। तो क्या आता है कि पहला फंडा है minimum qualification for admission to the course, यानी कि अगर हमको कोर्स में एडमिशन लेना है तो हमको क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए। एग्जांपल के लिए जैसे मान लो B Pharmacy में चाहिए तो हमको लगभग टेंथ प्लस टू करनी है, या तो पीसीएम हो या फिर पीसीबी हो, ये हमारे लिए कंपलसरी है। अब देखो बहुत लोगों ने सुना होगा ये इसमें हम सिर्फ बायोलॉजी के द्वारा करते हैं, लेकिन यहाँ मैथ भी अगर हमारे पास ट्वेल्थ में हो तब भी हम इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो इसको डिसाइड किसने किया, इसको डिसाइड किया हमारे education regulation ने और हमारी पीसीआई ने किया, ठीक है। फिर हमारे यहाँ बात है nature and period of course of study, यानी कि जो हम स्टडी कर रहे हैं किसी भी कोर्स की उसका नेचर क्या होगा और उसका पीरियड क्या होगा। नेचर मान लो जैसे हमारा B Pharmacy है कि डी Pharmacy है कि एलोपैथी है कि आयुर्वेदिक है, ये सारे हमारे सिस्टम होगा एक तरह से नेचर। और पीरियड यानी कि कितने टाइम के लिए होगा। तो मान लो B Pharmacy हमारी चार साल का है, डी Pharmacy हमारी दो साल का, तो ये हमारे एक तरह से क्या होगा उसका पीरियड हो गया। फिर हमारे आते हैं nature and period of practical training. तो जो भी हमारे आपने सुना होगा मेडिकल कोर्स जो भी आता है उसमें प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का बहुत रोल होता है, क्योंकि इसमें हम क्या करेंगे डायरेक्ट ह्यूमंस के ऊपर चीज़ों को अप्लाई करते हैं, तो हमको जो है प्रैक्टिकली आना चाहिए कि हम कैसे करते हैं क्या करते हैं। तो प्रैक्टिकल नॉलेज भी हमको होनी चाहिए, तो उसको भी पूरा मेंटेन करने का काम कौन करती है, हमारी education regulation करती है। जैसे हमारे हॉस्पिटल ट्रेनिंग हो गई या इंडस्ट्रियल, डिसाइड भी वही करती है, मेंटेन भी करती है, बाद में चेक भी करेगी कि आपने की है या नहीं की है। फिर हमारे यहाँ आते हैं the subject of examination. तो एग्जामिनेशन के लिए जो हमारे सब्जेक्ट्स होंगे, कौन से सब्जेक्ट में एग्जाम में कौन सा होगा कैसे होगा, तो ये सारी चीज़ें हमारे एग्जामिनेशन को भी कौन कंडक्ट कराती है, Education regulation करवाती है। फिर कोई भी हमारी इंस्टीट्यूट है तो उसमें उसकी इक्विपमेंट और फैसिलिटीज़ कैसी होनी चाहिए, यानी कि लैब्स वगैरह क्या कैसे होनी चाहिए, सारा कुछ हमारी कौन डिसाइड करती है, हमारी education regulation डिसाइड करती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ बात करें तो जो इंस्टीट्यूट है वो कंडीशन को फुलफिल कर रही कि नहीं, यानी कि यहाँ पर तो डिसाइड कर रही कौन कौन सी चाहिए, यानी कि ये लैब होनी चाहिए वो होनी चाहिए, लेकिन यहाँ ये भी करती है कि क्या हमारी इंस्टीट्यूट उसको फुलफिल कर रही है कि नहीं। अगर नहीं कर रही है तो भाई कोई ना कोई एक्शन लेगी, अगर पीसीआई को पता चलता है या एजुकेशन को पता चलता है कि कोई गड़बड़ है तब। तो आपको मैंने बताया था अप्रूवल को वापस भी ले लेते हैं वो लोग। फिर यहाँ हमारी आती है अथॉरिटी वगैरह जो होती है वो मतलब एग्जामिनेशन होल्डर वगैरह करती हैं, तो उसको भी कंडीशन फुलफिल कर रही है कि नहीं, यानी कि जो यूनिवर्सिटी है, मान लो कोई यूनिवर्सिटी हमारी एच पी या ले लो, ए वगैरह कोई भी ले लो, तो वो हमारे जो काम कर रही है वो ठीक से कर रही है कि नहीं, अगर कोई गड़बड़ कर रही है तो उसको भी कंडीशन को फुलफिल करे कि नहीं पीसीआई की, अगर नहीं कर रही तो भाई उनके ऊपर भी एक्शन लिया जाएगा बाद में, अगर शिकायत पहुँचती है तो। तो ये सारे सीन हमारे होते हैं जो हमारे इसके द्वारा फंक्शन किए जाते हैं। बाकी और भी कुछ बातें आती हैं हमारी एजुकेशन देखो ये क्वेश्चन कई बार जो है दस में भी देखा गया तो इसलिए यहाँ डिटेल्स बताना है। दस में आए तो आप पीसीआई के बारे में भी थोड़ा बहुत लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि देखो जब भी कोई हमारी education regulation बनाई जाती है तो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव की जाती है, लेकिन इसको अप्रूव ऐसे नहीं कर सकते। कैसे होता है, मान लो देखो पीसीआई ने हमारे बने education regulation, जो भी इसके रूल्स रेगुलेशन सारे कुछ बता दिए। अब ये क्या होगी, ये हमारे सारे के सारे जितने भी हमारे ऑल स्टेट के गवर्नमेंट्स होते हैं सबके पास ये हमारी भेजी जाती है, और सब गवर्नमेंट्स क्या करेंगे उसको मतलब तीन महीने तक का उन्हें टाइम होता है कि भाई एनालाइज कर लें, स्टडी कर लें, थोड़ा बहुत अप्लाई करके मतलब अपनी मर्जी है जैसे जो देखना है सारा कुछ देख लें। और जब ये हो जाता है तो क्या होता है, state pharmacy council यानी कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स है वो इसको डिस्कस करते हैं state pharmacy council के साथ में, यानी कि हर एक स्टेट के अलग अलग होते हैं। और जब ये कर लेंगे तो उसके बाद क्या करेंगे, ये ऑफिशियल गैजेट में अनाउंस कर देते हैं कि भाई ये हमारी ठीक है और इसको हम यहाँ कर सकते हैं। तो ये बेसिकली हमारा फंडा होता है। और जो हमारी पीसीआई वो इसको फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भेजती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसको पास करेगी, then वो हमारी ऑफिशियल गैजेट्स में आ जाती है। तो इस तरह मेनली हमारा फंडा होता है। इन लोगों के पास तीन महीने का टाइम होता है, अगर ये कुछ भी अपना ओपिनियन देना चाहें तो दे सकते हैं, अदरवाइज अगर कुछ भी नहीं होता तो तीन महीने तक का टाइम होता है। उसके बाद जो पीसीआई होती है वो उस education regulation को यहाँ पे पास कर देगी और हमारे फाइनली ये ऑफिशियल गैजेट में अनाउंस हो जाएगा कि हमारा सारा काम हो चुका है। और जो education regulation है इसको मेंटेन करना कौन करती है, एजुकेटिव सॉरी एग्जीक्यूटिव कमेटी जो हमारी पीसीआई द्वारा बनाती है। यानी कि ये कमेटी हमारी ऐसी है जो हमारी ER की education regulation की खबर लेती है और पीसीआई को भेजती है कि भाई ऐसा काम करी क्या कर रही है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दी थी, यही हमारा मेन इसका फंडा होता है, ठीक है। बाकी अब समझते हैं, एक क्वेश्चन हमारा बना है, कई बार क्वेश्चनों में देखा गया है, आपको ये चीज़ तो समझ आ गई होगी कि यहाँ जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं सभी के तहत मैंने आपको बताया है। पहला हमारा आता है Pharmacy Act के ऊपर डिटेल्स में, या पीसीआई के ऊपर आता है, फिर education regulation के ऊपर डिटेल्स में आ जाता है, फिर एक क्वेश्चन और बनता है education regulation to state and, यानी कि इसके अंदर हमारा इसका रोल क्या है, फिर हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के अंदर हमारी दो चार चीज़ें आती हैं, फिर ये आ जाता है ये, तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ इंक्लूड की हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। फिर हमारा आता है education regulation जो है वो हमारा किसी भी स्टेट में कैसे इफेक्टिव होगा, तो उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, ये देखो ये मैंने आपको बताई थी, ये हमारे यहाँ पर ऐसे अपने रूल्स रेगुलेशन को भेजती है और स्टेट क्या करेगी यहाँ पर अपने स्टेट काउंसिल के साथ अपने बातचीत करके then जो है इसको अप्रूव करती है। तो ये बेसिकली फंडा होता है। और उसके बाद जो हमारी education regulation होगी वो लगभग तीन साल के लिए हमारी जो है उस स्टेट में लागू हो जाती है। जब तक हमारी स्टेट काउंसिल रहती है तब तक वो वहाँ पर अपने काम धंधा सारा कुछ करती है। तो ये बेसिकली हमारा पूरा फंडा होता है। और जो स्टेट गवर्नमेंट होती है वो जो हमारी स्टेट काउंसिल पूरी बनती है वो लगभग चैप्टर थ्री के द्वारा हमारी बनती है Pharmacy Act के अंदर। तो ये बेसिकली काम होते हैं। अब समझो कि आखिर काम क्या है, हमारे जो ER है उसका स्टेट वगैरह में क्या काम होता है, कैसे होता है। तो पहली बात होगी जो ER है उसके जो हमारे फंक्शन मैंने आपको पहले बताए थे ये वाले, ये फंक्शन आप लिख सकते हो, लेकिन कुछ एडिशनल फंक्शन क्या है कि ये हमारे स्टडी कोर्स को और एग्जामिनेशन को अप्रूव करेगी किसी भी स्टेट के अंदर। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ स्टेट काउंसिल के अंदर, ठीक है। तो वहाँ किसी को भी अप्रूव करेगी। दूसरा आ, किसी भी इंस्टीट्यूट वगैरह होगी तो वहाँ पर क्या होगी, उसको अप्रूवल देने का काम भी हमारी education regulation करेगी। यानी कि कोई भी स्टेट काउंसिल है हमारा, तो उसके स्टेट के अंदर कोई भी हमारा इंस्टीट्यूट आती है तो उस इंस्टीट्यूट को जो हमारी ER होगी वो क्या करेगी, अप्रूवल देगी, सारा कुछ ठीक होगा। जो अप्रूवल कैसे देगी तो वो मैंने आपको यहाँ बता दिया, एप्लीकेशन, इंस्पेक्शन, अप्रूवल, फिर डिक्लेरेशन, ऑफिशियल गजट। तो ये सारे फंडे आपको यहाँ भी लिख देने हैं अगर आता है यहाँ पर तो। तो ये बेसिकली फंडा हो गया। और उसके बाद अगर कोई भी गड़बड़ मिलती है तो विदड्रॉल भी कर सकती है अपना काम, तो ये भी यहाँ पर होता है इसका फंडा। उसके बाद कुछ और भी क्वालिफिकेशन होते हैं उसको भी अप्रूव करने का काम करेगी। और सबसे important the central register of pharmacist को मेंटेन करेगी। अब ये मेंटेन कैसे करती है, तो देखो यहाँ पर क्या होता है, जो हमारी सेंट्रल Pharmacy Council है वो क्या करती है, पांच कॉपी अपनी क्या करती है पीसीआई के पास भेजती है, यानी कि सेंट्रल काउंसिल के पास। और हर एक साल के जो पहली अप्रैल होती है, फर्स्ट अप्रैल, उस तारीख को क्या होती है, ये जो हमारी state pharmacy council है वो पांच कॉपियों को भेजती है हमारी सेंट्रल के पास में। और किसकी कॉपी होती है, हमारे रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की। तो ये मैंने आपको पहले बताया कि पीसीआई हमारी वो पूरे देश को संभालती है, लेकिन हर एक स्टेट के Pharmacy फार्मासिस्ट को मेंटेन तो कर नहीं सकती भाई, इतने सारे फार्मासिस्ट बनते हैं। तो जो भी हमारा सीन होता है क्या होता है यहाँ पर कि ये हमारे पहले स्टेट द्वारा यहाँ पर जो भी होता है वो उसको लिखा जाता है पूरी साल में, पूरे साल का अपडेट होता है एक बार में। फिर जो भी हमारी फाइव कॉपी यानी कि एक चीज़ की पांच कॉपी बनाती है, कोई गड़बड़ ना हो, और उस पांच कॉपियों को हमारे पीसीआई के पास भेजती है, हर एक साल के फर्स्ट अप्रैल को भेजती है। ये इसका फिक्स होता है। तो इस तरह हमारे पूरा फंडा चलता है। फिर पीसीआई उन रजिस्टर को मेंटेन करेगी और फाइनली डिक्लेयर कर देगी, मतलब अप्रूव कर देगी पब्लिक के लिए कि पब्लिक भाई देख सकते हैं कि कहाँ कैसे सारा कुछ सीन हो गया। तो ये हमारा बेसिकली education regulation का सारा फंडा हो गया। I hope आप लोग समझ गए होंगे। ये फंडे जो मैंने पहले भी उसमें पीसीआई में बताए थे वो आप यहाँ लिख सकते हो। अब हमारा यहाँ पर आता है state and joint state pharmacy council. तो ये हमारा यहाँ पर आता है, दो तीन ही टॉपिक रह गए, ज़्यादा नहीं रह गए। तो देखो यहाँ पर जो state pharmacy council है, जैसे हमारी पीसीआई पूरे देश की है, उसी तरह जो स्टेट काउंसिल है वो हमारी एक पर्टिकुलर स्टेट की होती है और पर्टिकुलर स्टेट की होती है, इसलिए ये हमारा क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा ही अप्रूव की जाती है। तो ये बेसिकली इसका क्या हो गया, मेन फंडा हो गया। बाकी इनका सबसे ही मेन फंडा क्या है कि ये हमारे जो रजिस्टर था उसको मेंटेन करने का काम करती है। जो मैंने यहाँ बताया कि जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट होगी वो हमारे किसी भी रजिस्टर को मेंटेन करने का काम करती है और देन वो रजिस्टर अपनी पीसीआई को भेजेगी, यानी कि सेंट्रल काउंसिल को भेजेगी। तो ये हमारी स्टेट हो गई। अब Joint State क्या हो गया, देखो नाम से समझो, यहाँ मान लो किसी एक पर्टिकुलर स्टेट की बात हो रही है, यहाँ पर क्या हो रहा है कि मान लो दो तीन हमारे स्टेट है। अब आप लोगों ने देखा होगा ना सुख दुख में साथ देने वाला, तो सेम फंडा यहाँ पर क्या होता है कि मान लो कोई दो तीन स्टेट है और उनको कोई गड़बड़ हो गई, तो यहाँ क्या होगा, वो दो तीन स्टेट क्या करेंगे, मिलजुल कर एक पूरी अपनी मान लो तीन से चार हो गए, कुछ भी हो गए, दो से ज़्यादा होते हैं, दो या दो से ज़्यादा, तो उन्होंने मिलकर एक अपनी पूरी की पूरी कमेटी बना ली जो भी उनकी होती है। कैसे बनते हैं आगे मैं आपको बता दूंगा। और जब ये हमारी बना लेते हैं उसके बाद क्या करते हैं, ये कोई भी चीज़ की ज़रूरत होती है, जैसे मान लो इसको कोई चीज़ ज़रूरत है तो ये इसको भेज देगा, इसको ज़रूरत है ये इसको भेज देगा। तो इस तरह क्या करते हैं, मिलजुल कर काम करते हैं और एक दूसरे स्टेट की क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा एक काम है जो क्या करते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, मिलजुल कर काम कर रहे हैं। जैसे एग्जाम में लोग कर लेते हैं ना, भाई तुझे सातवां आता है तो सातवां क्वेश्चन बता दे, मुझे दसवां आता है मैं तो दसवां क्वेश्चन बता दूंगा, दोनों लोग पास हो जाएंगे। तो सेम इसी तरह से Joint state pharmacy council का अपना यहाँ पर काम होता है और इस तरह पूरा फंडा होता है। तो आप समझते हैं कि आखिर हमारी बनती कैसे है इनकी constitution. तो कई बार जो है इसका डिफरेंस पूछा गया कि write the difference between state pharmacy council और Joint state pharmacy council. तो कोई भी डिफरेंस नहीं, बस इतना डिफरेंस है कि यहाँ पर हमारी कोई पर्टिकुलर इंडिविजुअल स्टेट होगी और यहाँ पर क्या होगी, हमारी दो या दो से ज़्यादा स्टेट हमारी मिलकर एक पूरी ये काउंसिल बनाती हैं। इतना पहला डिफरेंस आप समझ के लिखा नहीं है आप, लेकिन एग्जाम में जरूर लिख के आना। फिर बात करें यहाँ constitution के लिए, तो यहाँ पर देखो, यहाँ मैं लिख देता हूँ, यहाँ कोई हमारी होगी, अब ये करना पड़ता है, कुछ लोग क्या होते हैं सिर्फ वीडियो को ही देखते हैं, वो समझते नहीं है कि सिर्फ मतलब नोट्स को देखते हैं, वो ये नहीं जानते कि वीडियो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अब यहाँ बात करें state pharmacy की और जॉइंट स्टेट, तो state pharmacy में क्या होता है, तीन तरह के हमारे लोग होते हैं। पहले हमारे होते हैं इलेक्टेड, जो हमारे इलेक्शन के द्वारा चुने जाएंगे, दूसरे हमारे होते हैं नॉमिनेटेड, जो हमारे गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट किए जाएंगे, और थर्ड हमारे एक्स ऑफिसर, जो हमारे रिटायर हो चुके हैं। तो इसमें हमारे छः मेंबर लिए जाते हैं जो हमारे क्या होते हैं, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होते हैं किसी भी स्टेट के, मतलब रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के द्वारा ही चुने जा रहे हैं और उनमें से ही कोई हमारे चुने जाएंगे, लगभग छः मेंबर होते हैं। फिर यहाँ एक जो हमारे मेंबर होते हैं वो हमारे मेडिकल काउंसिल ऑफ स्टेट, यानी कि जो हमारे जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, पहले हमारा Pharmacy Council हो गया पूरे देश का, फिर हमारा स्टेट काउंसिल हो गया कोई पर्टिकुलर स्टेट का, उसी तरह जो हमारे मेडिकल काउंसिल होता है वो भी हमारे कुछ स्टेटों के लिए होता है। तो कोई भी स्टेट से जो हमारी जो पर्टिकुलर स्टेट है, जैसे मान लो यहाँ यूपी की बात हो रही है, तो यूपी के अंदर के जो हमारे रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट है उसमें से छः हमारे लोग चुने गए, और यहाँ पर यूपी के अंदर का जो मेडिकल काउंसिल है उसमें से क्या हुआ, कोई एक बंदे को चुना गया है इस पूरे के पूरे state pharmacy council के लिए। तो ये हमारे पहले होते हैं इलेक्टेड मेंबर, सेकंड हमारे आते हैं नॉमिनेटेड मेंबर। तो ये हमारे जो है स्टेट गवर्नमेंट, देखो यहाँ बात हो रही है state pharmacy की, तो जितने भी चीज़ चुने जा रहे हैं वो हमारे स्टेट गवर्नमेंट द्वारा ही चुने जा रहे हैं। तो जो हमारे नॉमिनेटेड पर्सन है इसमें से पांच जो हमारे मेंबर होते हैं वो हमारे स्टेट गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। इसमें से लगभग आधे या आधे से ज़्यादा हमारे कौन होने चाहिए, डिग्री और डिप्लोमा वाले होने चाहिए Pharmacy के क्षेत्र में। फिर हमारे थर्ड आते हैं एक्स ऑफिशियो मेंबर। तो इसमें पहला हमारा आता है chief administrative medical officer of the state. तो कोई भी स्टेट होगा उसका जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव मेडिकल ऑफिसर होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब जो सारी देख रेख करता है ना, एडमिनिस्ट्रेशन होता है पूरा संभालने वाला कोई मेन दर्जा होता है, तो उसका कोई भी एक पर्सन मतलब जो मेन होगा वो हमारा इसके अंदर आता है। फिर हमारा आता है officer in charge of drug controller admin of India. तो जो भी हमारा ऑफिसर चार्ज में होता है ड्रग कंट्रोलर के में, जो ड्रग कंट्रोल करते हैं हमारे पूरे इसमें, उसके अंदर जो आता है वो यहाँ पे लिया जाता है। और थर्ड हमारा गवर्नमेंट एनालिस्ट होता है वो हमारे लिया जाता है। लेकिन ये तीनों के तीनों कौन लिए जाएंगे, जो हमारे एक्स ऑफिसर थे, यानी कि वो काम कर चुके हैं अब नहीं है।
अब एक्स ही क्यों ले जाते हैं, देखो इनके पास एक्सपीरियंस हमारा भरपूर है, लेकिन अगर जो हम जो पहले से काम कर रहे हैं उनको लेंगे तो भाई उनका अलग काम है, तो भाई डिस्टर्ब होंगे ना, तो इसलिए जो हमारे रिटायर्ड हो चुके होते हैं, एक्स वाले होते हैं, एक्स ऑफिसर होते हैं, उनको हम यहाँ पर लेते हैं और वो भाई पूरा पक्का काम करते हैं यहाँ। तो इस तरह हमारे ये तीन होते हैं। अब बात करते हैं ज्वाइन स्टेट में, तो सेम ही फंडा जो हमारा यहाँ था, सेम ही फंडा, बस यहाँ पर क्या होगा, यहाँ सिक्स मेंबर हमने लिए थे किसी एक पर्टिकुलर स्टेट से, यहाँ जितने भी हमारे स्टेट है, मान लो हमारे दो तीन स्टेट यहाँ मिलकर काम कर रहे हैं, तो जितने भी स्टेट है उन सभी स्टेट में से एक एक बंदा, मतलब छः छः बंदे हमारे लिए जाएंगे यहाँ पर। फिर यहाँ बात करते हैं एक मेडिकल काउंसिल ऑफ स्टेट से, तो यहाँ जितने भी स्टेट हमारी पार्टिसिपेट कर रही हैं हर एक स्टेट से जहाँ पर एक मेंबर लिया जाएगा हमारा मेडिकल काउंसिल का। नॉमिनेट में बात किया तो देखो यहाँ पाँच मेंबर थे, लेकिन यहाँ लगभग दो से चार मेंबर ही हम सिर्फ लेते हैं हर एक स्टेट से, जो हमारा क्या होगा यहाँ पर गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा। और उन सब में क्या होना चाहिए कॉमन कि जो हमारे आधे से ज़्यादा लोगों के पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए हमारे Pharmacy के फील्ड में। एक्स ऑफिसर की बात करें तो ये भी हमारे होने चाहिए जो सेम एज की तरह, बस क्या होना चाहिए यहाँ ईच पार्टिसिपेटिंग, यानी कि जितने भी हमारे स्टेट वो बात कर रहे हैं हर एक स्टेट से हमारा एक एक यहाँ पर होना चाहिए। तो ये बेसिकली हमारा फंडा हो गया स्टेट वाले का और जॉइंट वाले का। अब लोगों के इनको भी कंट्रोल करने के लिए सेम हमारा पीसीआई की तरह क्या होगा, एक प्रेसिडेंट होगा, एक हमारा वाइस प्रेसिडेंट होगा जो इन सबको करेगा। पाँच साल के लिए हमारी ये चीज़ें चलती हैं, पाँच साल बाद ये हमारे रीइलेक्टेड होते हैं। और जैसे पीसीआई का सारा फंडा था सेम हमारा यहाँ पर फंडा होता है। तो अब लोगों के मन में क्वेश्चन आता है कि देखो जॉइंट में आपने देखा होगा जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिल जाते हैं तो लड़ाई झगड़े होने लगते हैं, तो भाई यहाँ भी कोई बहस ना हो, इसलिए क्या होता है कि जब हमारी ये बन रही होती है, जब इनका एग्रीमेंट वगैरह बनता है उसी टाइम पर फिक्स कर लिया जाता है कि भाई तुझे क्या ज़रूरत है, तुझे क्या ज़रूरत है, और मिलजुल कर क्या करते हैं अपना अपना जो भी काम होता है फिक्स कर लेते हैं। यानी कि जो भी इनका फंक्शन होगा, जो भी कुछ होता है वो हमारा क्या करते हैं जब एग्रीमेंट पे साइन हो रहा होता है उसी टाइम पर ये फिक्स कर लेते हैं, इससे आगे कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं होती है। तो ये हमारा बेसिकली फंडा हो गया। अब आता है function of state and joint state pharmacy, यानी कि जो हमारी ये चीज़ें हैं इनका आखिर में फंक्शन क्या है, मतलब ये काम क्या करते हैं। सबसे पहला फंडा होता है इनका मेंटेनेंस ऑफ रजिस्टर, जो मैंने आपको बताया कि कोई भी हमारा फार्मेसिस्ट बना है तो उसका नाम यहाँ दर्ज करना, कैसे करना सारा कुछ, और उसको मेंटेन करना, और मेंटेन करने के बाद उसको सेंट्रल यानी कि पीसीआई के पास भेज देना। तो ये मेन फंडा हमारा होता है इस पूरे के पूरे स्टेट काउंसिल का। बाकी ये हमारे क्या करते हैं, इंस्पेक्शन का भी काम करते हैं, यानी कि जो भी हमारा स्टेट है उसके अंदर जो भी हमारे इंस्टीट्यूट हो गई या जहाँ भी कोई भी काम धंधा चल रहा है उन सबको क्या करेंगे, इंस्पेक्ट करने का काम करेंगे। कहीं कोई गड़बड़ होगी तो भाई पता है आपको वहाँ सस्पेंड कर देंगे, या कुछ भी चीज़ गड़बड़ होगी तो वहाँ पर आपको बताया बाद में विड्रॉल वगैरह भी कर लेते हैं, ये सारे फंडे होते हैं। तो इंस्पेक्ट करने का भी काम हमारी ये करती है। तो ये तो हमारा होगा स्टेट के। अब बात आती है कि Joint State का क्या होगा। तो देखो इनके काम वैसे हमारे फिक्स नहीं, क्योंकि ये हमारे बनाए जाते हैं कुछ स्पेशल पर्पज़ के लिए। मान लो किसी भी कंपनी में कोई जरूर, किसी भी मतलब स्टेट में कोई गड़बड़ हो गई है, एक दूसरे की हेल्प चाहिए, तब हम इसको बनाते हैं और जो भी गड़बड़ होगी उस गड़बड़ को ठीक करने के लिए बनाते हैं। तो बेसिक काम होगा। बाकी ये भी हमारे इसके अंदर आप इसको काम लिख सकते हो। तो ये हमारे हो गए मेंटेनेंस ऑफ रजिस्ट्रेशन और इंस्पेक्शन। और एक और काम हमारा इसका आता है स्टेट और जॉइंट का, वो हमारा आता है यहाँ पर Registration of Pharmacist. जो मैंने आपको यहाँ बताया जब रजिस्टर बनाएंगे तो उसमें क्या काम होगा, रजिस्टर करेंगे फार्मासिस्ट का, तो वो हमारे यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर हमारा जो सिलेबस है इसमें ये हमारा अलग से भी क्वेश्चन है, तो यहाँ पर हम इसको अलग से बात कर रहे हैं। बाकी आप चाहो तो इसी के अंदर इसको यहाँ पर लिख सकते हो अगर ये लॉन्ग में आ गया तो, वरना इतना आपके लिए ठीक है। आपके लिए मेन आता है ये डिफरेंस, तो वो आपने यहाँ पढ़ लिया है। और ठीक है, चलिए तो अब हमारा यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन एक तरह से आता है Registration of Pharmacist, यानी कि फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। तो उसके लिए आप पहले डेफिनेशन समझो क्या है रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट एक्चुअल में क्या होता है। तो कोई भी बंदा हमारा जिसका नाम रजिस्टर में लिख दिया गया है, जो मैंने आपको रजिस्टर भी बताया सेंट्रल रजिस्टर होता है, उसके अंदर लिख दिया गया है, तो वो हमारा रजिस्टर फार्मासिस्ट कहलाता है। और वो लिख जाएगा तो वो कैसे लिखा जाएगा, वो मतलब उस राज्य में रहना चाहिए। यानी कि जैसे मान लो कोई यूपी का बंदा है तो यूपी के रजिस्टर में वो उस टाइम रह रहा है, वहाँ पर उसका काम धंधा चल रहा है, तो वो उस यूपी के रजिस्टर में उसका नाम लिखित होना बहुत ज़रूरी है, तब वो हमारा रजिस्टर कहलाएगा। ऐसा नहीं है मान लो आपने यूपी में रजिस्ट्रेशन अपना करवा लिया और आप मुंबई जाके काम कर रहे हो और वहाँ पर किसी को आपने बताया नहीं है, तो आपका ये रजिस्ट्रेशन नहीं माना जाएगा। आपको अगर महाराष्ट्र में आप काम कर रहे हो तो वहाँ पर भी जाके आपका जो भी वहाँ रजिस्टर होगा वहाँ पर जाके पहले अपने आपको आपको रजिस्टर कराना पड़ेगा और मतलब बताना तो पड़ेगा ही एटलीस्ट कि थोड़ी दिन के बाद आए कि भाई हम यहाँ इस काम से आए हैं और हम वहाँ के रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं, तो ये काम है। तो आपको ये सारे फंडे तो वहाँ पे करने पड़ेंगे, थोड़ी बहुत इन्फॉर्म देनी पड़ेगी। तो ये बेसिकली हमारा पूरा फंडा होता है रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट को होते हैं, यहाँ डेफिनेशन में आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करें तो जो Pharmacy Act है हमारा 1948 वाला जो भी पूरा चल रहा है, उसने लगभग चैप्टर फोर के तहत हमारे जो रजिस्ट्रेशन फार्मासिस्ट है ये हमारा पूरे स्टेट में डिसाइड किया है। तो ये बेसिकली फंडा हो गया। आप समझो सारी की सारी कि अगर किसी को रजिस्ट्रेशन करवाना है तो उसके लिए क्या क्या ज़रूरत पड़ती है यहाँ पर। तो पहला फंडा कि अगर किसी को रजिस्ट्रेशन करवाना है तो वो हमारा अठारह साल से ऊपर होना चाहिए। दूसरा बात कि वो उस देश में या तो रहना चाहिए, यहाँ पर मतलब कोई स्टेट में रह रहा है तो या तो वहाँ वो रहना चाहिए या वहाँ पर उसका कोई काम धंधा चलना चाहिए, तो ये हमारा उसका ज़रूरी है। तीसरी बात यहाँ बात करें तो वो अप्रूव्ड एग्जामिनेशन, जो भी एग्जामिनेशन हो उसमें वो पास होना चाहिए जो उसने दिया है, और उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो प्रॉपर होनी चाहिए। जैसे मान लो b pharma चाहिए हमारे किसी के लिए, कंपनी वगैरह खोलनी चाहिए, ये सारी चीज़ें फिक्स होनी चाहिए कि किसके लिए क्या चाहिए, तो वो हमारा पूरा प्रॉपर होना चाहिए। और एक और बात कि अगर मान लो वो हमारा बाहर से आउटसाइड the India से कहीं से ऑथोरिटी क्वालिफिकेशन लेकर आया है तो उसके लिए उसको जो एडिशनल टेस्ट होते हैं वो उसको यहाँ पास करने पड़ेंगे, तब वहाँ पर जो है इसको एज अ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की डिग्री यहाँ पर मिलेगी। तो ये हमारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। बाकी एक और बात कि अगर मान लो किसी को मतलब चाहिए इस देश में तो वो हमारे किसी और राज्य का है, जैसे मान लो मैंने अभी आपको बताया यूपी का है और उसे अब मुंबई में काम करना है, महाराष्ट्र में काम करना है, तो उसे क्या करना पड़ेगा कि उसे महाराष्ट्र में अगर रजिस्टर करवाना है तो या तो वहाँ डिग्री विग्री वहाँ से किया हो, या मान लो वो यूपी से रजिस्टर्ड हो तब वो महाराष्ट्र में बड़े आराम से रजिस्टर अपने आप को करवा सकता है। तो ये बेसिकली यहाँ पर हमारा फंडा हो गया। तो अब यहाँ पर एक क्वेश्चन हमारा बहुत बार उठ के आया, वो हमारा आता है फर्स्ट रजिस्टर क्या होता है हमारा, कैसे। तो जो हमारा फर्स्ट रजिस्टर है फार्मासिस्ट का, वो हमारा यहाँ पर एक्चुअल में क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा प्रिपेयर किया जाता है। यानी कि जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है वो हमारी फिक्स करती है कि हमारा फर्स्ट रजिस्टर क्या है, कैसे है, तो वो उसको यहाँ बनाने का काम करेंगे। तो फर्स्ट रजिस्टर के लिए कुछ ज़रूरी चीज़ें क्या चाहिए कि एक तो उसका पूरा नाम चाहिए, फिर वो रेजिडेंटल है, कहाँ रहता है, कैसे चाहिए, ये सारी चीज़ें चाहिए। उसके बाद उसकी फर्स्ट एंट्री रजिस्टर में कब होगी तो वो डेट हमारी रजिस्टर में लिखनी चाहिए। फिर हमारी आती है क्वालिफिकेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, यानी कि जब रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो वो क्वालिफाई है बंदा कि नहीं, तो उसकी क्वालिफिकेशन चाहिए। फिर उसका प्रोफेशनल एड्रेस क्या होना चाहिए, ये चाहिए। और यहाँ एक और आता है एम्प्लॉय का एड्रेस, मान लो किसी एम्प्लॉय वगैरह उसको बताया तो उसके बारे में भी डिटेल्स हमको चाहिए। देन आती है अदर पार्टी, यानी जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन होती है जो हमारी उसमें प्रिस्क्राइब किए गई होंगे वो सारी बातें यहाँ पर चाहिए। तो ये हमारी फर्स्ट रजिस्टर कहलाती है, यानी कि फर्स्ट जब गवर्नमेंट बनाएगी, पूरा रजिस्टर बनाएगी, तो उसमें ये सारी चीज़ें जो है हमको फिल करानी पड़ती हैं अपनी, तब जाके हमारा कोई भी फर्स्ट रजिस्टर होता है। फिर हमारा सेकंड आता है यहाँ पर सबसेक्वेंट रजिस्टर। तो ये होता है बाद का रजिस्टर, यानी कि पहले हमने ये काम कर दिया, अब यहाँ हमारा आधा काम हुआ, हमें भाई अभी अप्रूव नहीं, तो उसके लिए हमें सेकंड करना पड़ता है सबसेक्वेंट रजिस्टर। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि जब हम अपना मतलब फर्स्ट रजिस्टर कर देंगे, पूरा प्रिपेयर कर देंगे, उसके बाद हमको क्या चाहिए कि हम रजिस्टर हो जाएँ, तो उसके लिए हमको कुछ शर्तों को फॉलो करना पड़ेगा। तो पहली शर्त यहाँ पर आती है कि हम अठारह साल से ऊपर होनी चाहिए, जो मैंने आपको पहले बता दी। दूसरी हमारी आती है यहाँ पर फीस। देखो फीस के लिए सब कॉलेज लेकर सारे कुछ हमारे होते हैं कि पहले भाई फीस जमा कर दो, तो जो भी हमारी प्रिस्क्राइब फीस होती है वो हमारी फिल होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है। जब ये हमारी पेड हो जाती है उसके बाद वो भाई अपने आप एक्शन लेने लगते हैं। फिर हमारी यहाँ पर आती है कि वो हमारा स्टेट का रेजिडेंट होना चाहिए या उस स्टेट में उसका कोई काम होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए या प्रोफेशनल pharmacy का जो भी काम होता है वो उस स्टेट में होना चाहिए। ये हमारा थर्ड फंडा हो गया। फिर बात करते हैं यहाँ पर कि जो भी हमारी चीज़ें प्रिस्क्राइब की गई हैं वो सारी की सारी उसमें होनी चाहिए एज अ रजिस्ट्रेशन के बेस पर। जो भी जैसे मानते हैं ना, ये कागज़ लाओ, वो लाओ, ये चीज़ें लाओ, ये लाओ, ये फोटो लाओ, आईडी कार्ड लाओ, ये सारी चीज़ें हमारी होनी चाहिए। उसके बाद कि अगर वो हमारा बंदा फॉरेन से अथॉरिटी मतलब किसी भी फॉरेन कंट्री से पढ़कर आया है, जो भी उसका है, तो उसको जो हमारा इंडिया वहाँ पर उसको एक इक्विवेलेंट एग्जाम देना पड़ेगा, जिसको मैट्रिकुलेशन वगैरह बोलेंगे। तो वो चीज़ यहाँ पर उसको इंडिया में उसी के बराबर देनी पड़ेगी, तब वो इंडिया में रजिस्टर्ड होगा फार्मासिस्ट के लिए। Then उसका जो है यहाँ पर रजिस्टर किया जाएगा। तो ये हमारे हो गए फर्स्ट वाला। फर्स्ट वाले में चीज़ें बताई हैं क्या क्या हमको भरनी कैसे, यानी कि एक तरह से एप्लीकेशन वाला फंडा हो गया। सेकंड वाले में हम होंगे तो हम होने के लिए हमको जो यहाँ कंडीशन थी वही सेम कंडीशन हमको यहाँ फॉलो करनी है, तब जाके हम जो है अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं किसी भी उस चीज़ में। तो ये हमारा हो गया। अब देखो एक क्वेश्चन हमारा पिछले साल बना था, मैंने देखा क्वेश्चन पेपर, एक हमारा आया था कि राइट the registration of, मतलब किसी का नाम रजिस्टर कैसे होगा। फिर हमारा यहाँ पर यह भी होता है कि रिमूवल ऑफ नाम, यानी कि नाम कैसे रिमूव होगा, तो मैंने यहाँ भी इसको इंक्लूड किया है। तो एक तरह से देखा जाए इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन बनते थे सारे मैंने यहाँ सॉल्व कर दिए हैं। तो लास्ट हमारा आता है removal of names for register. तो किसी भी बंदे का जो नाम रजिस्टर हो चुका है ऑलरेडी, उसका रिमूव नाम क्यों होता है, किस कंडीशन में हो सकता है, ये सारी बात है। तो इसके लिए कुछ हमारे फंडे क्या है। पहले फंडा है कि अगर मान लो उस बंदे का नाम एरर हो गया, यानी कि किसी मिस्टेक से लग गया या किसी एरर की वजह से उसका नाम लग गया रजिस्टर में, तो उसको फिर क्या होगा, वहाँ से रिमूव किया जाएगा। सेकंड फंडा, मान लो कोई भी हमारा बंदा जो रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट है, लेकिन क्या हो गया, उसको कोई जेल हो गई किसी बात की, कोई उसने ऑफेंस कर दिया या कोई भी चीज़ आ गई जो हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने उसको पकड़ लिया और बाद में उसका ये सब किया, तो उसको माना मतलब एग्जीक्यूटिव कमेटी ने फिट कर दिया कि ये भाई अनफिट है हमारा किसी भी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के लिए, तो उसका नाम फिर क्या होगा, बाद में रिमूव कर दिया जाएगा। तो ये हमारा सेकंड फंडा हो गया, यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, एग्जीक्यूटिव कमेटी ने हमारा ये डिसाइड कर दिया भाई, निर्णय ले लिया कि ये बंदा हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के लिए फिट नहीं है, तो ये हमारा हो गया, यहाँ पर उसको हटा दिया जाएगा उसके नाम को। थर्ड हमारा आता है, देखो एक चीज़ आपने और सुनी होगी, कोई भी हमारा पर्सन है वो क्या करता है, बड़ी बड़ी कंपनियों के नीचे काम करने लगते हैं अपने आप को ज्वाइंट वगैरह थोड़ा और लेके इस तरह से काम करते हैं। तो मान लो कोई बंदा ऐसे काम कर रहा है, किसी के अंडर में काम करता है, उसका कनेक्शन कोई बिजनेस वगैरह से बड़ा खुला है और वो क्या कर देता है, कोई ऑफेंस कर देता है हमारा, तो अगर वो हमारा रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट है तो उसकी यहाँ पर क्या होगी, रजिस्ट्रेशन हमारी छीन ली जाएगी और उसका नाम रजिस्टर से हटा दिया जाएगा, और नहीं है तो भाई उसको कोई सजा मिला मिलेगी। तो ये बेसिकली हमारे तीन से चार फंडे होंगे जब क्या होगा कि यहाँ पर बेसिकली हमारा उसका नाम हट जाएगा। पहला हमारा एरर हो गया, दूसरा हमारा उसको अगर जेल वगैरह हो गई या हमारे एग्जीक्यूटिव कमेटी ने उसको अलग कर दिया, और थर्ड उसके कोई ऑफेंस के सीन में, यानी कि उसने कोई ऑफेंस कर दिया जिसको नहीं करना चाहिए, तो उस सीन में भी उसको मतलब सारा कुछ देखा जाएगा, परखा जाएगा और बाद में उसको यहाँ से हटा दिया जाएगा। तो ये बेसिकली हमारे तीन चार फंडे हो गए। तो अब हमारे लास्ट टॉपिक आता है आज की यूनिट का, वो Pharmacy Act का क्या आता है, ऑफेंस एंड पेनल्टी, यानी कि क्या कुछ कमी होगी तो क्या। तो पहला हमारा फंडा आता है false claiming to a registered pharmacist. अगर कोई अपने आप को फॉल्स क्लेम करता है, मतलब वो फार्मासिस्ट नहीं है लेकिन फिर भी क्लेम कर रहा है फार्मासिस्ट होने का, तो उस पर यहाँ पर फाइन लगेगा। अब कैसे करता है, मान लो कोई बंदा है नहीं है लेकिन फिर भी लिख रहा है अपने आप को फार्मासिस्ट लिख रहा है, केमिस्ट लिख रहा है, ड्रगिस्ट लिख रहा है, डिस्पेंसर लिख रहा है और कुछ भी मतलब डिस्पेंस वगैरह चीज़ें कर रहा है, तो उस केस में उसको ये माना जाएगा कि वो फॉल्स क्लेम कर रहा है और उसमें या तो उसको जो पहला जुर्मा पहला जो केस होगा उसमें उसको पाँच सौ रुपये का फाइन लगेगा, लेकिन अगर फिर से वो ये काम करता है तो उसको लगभग हज़ार रुपये का फाइन लगेगा और उसके बाद उसको लगभग छः महीने की जेल डाल दी जाएगी। तो देखो रुपये तो कोई वैल्यू नहीं, लेकिन ये जेल बहुत भारी पड़ जाती है, तो इसलिए ऐसा कोई भी काम आप फ्यूचर में ना करना। फिर सेकंड हमारे यहाँ आता है डिस्पेंसिंग बाई अनरजिस्टर्ड पर्सन। जैसे मान लो कोई बंदा है वो रजिस्टर्ड नहीं है, उसका कोई भी मतलब सीन नहीं है, लेकिन फिर भी वो दवा वगैरह को देने लग गया है, तो उस केस में क्या होगा कि उसको लगभग छः महीने के लिए जेल में डाल दिया जाएगा और लगभग हज़ार रुपये तक का फाइन होगा या फिर दोनों ही उस पर कर दिए जाएंगे। तो ये बेसिकली क्या हो गया, हमारी इसकी सजा हो गई। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है जो कभी पूछ ली जाती है। देखो एक हमारा सेक्शन है अंडर फोर्टी, सेक्शन फोर्टी टू, इसके तहत ये बोला गया कि कोई भी हमारा बंदा या पर्सन है जो अगर रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट नहीं है तो वो क्या करेगा, वो ना दवा दे सकता है, ना कुछ मिक्स कर सकता है, ना कुछ कंपाउंड कर सकता है, ना कुछ प्रिस्क्राइब कर सकता है। तो ये बेसिकली मैंने आपको बता दिया एज ए नॉलेज पर्पज के लिए सेक्शन फोर्टी टू के तहत ये सही हमारी आती है। फिर थर्ड हमारा आता है failing to surrender certificate of registration. अब जो मैंने यहाँ बताया, मान लो किसी भी केस में क्या हुआ, उसका रजिस्ट्रेशन यहाँ छीन लिया गया, वापस हो गया, और उसके बाद क्या हुआ, वो बंदा अपने सर्टिफिकेट को वापस नहीं दे रहा, कोई भी सीन कर रहा है, तो क्या होगा कि स्टार्टिंग में उसको लगभग जो है पचास रुपये तक का फाइन लग जाएगा और बाद में उसको समझाया जाएगा जब तक कोई प्रॉपर रीजन ना हो, और बाद का जहाँ पे लिखा नहीं, शायद उसको फिर बाद में जेल वगैरह भी होगी। फिर फोर्थ हमारा आता है penalty for obstructing inspector, यानी कि मान लो कोई हमारी चीज़ें वो इंस्पेक्ट करने आया और उसको यहाँ पर रोका जा रहा है, चीज़ें नहीं करनी दी जा रही हैं, तो उस केस में क्या होगा, जो उसको रोकेगा उसको यहाँ पर जेल हो जाएगी लगभग छः महीने तक की और हज़ार रुपये तक का जुर्माना, या फिर दोनों ही सीन हो जाएंगे। तो ये था बेसिकली हमारा पूरा फंडा Pharmacy Act के बारे में। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। ये चैप्टर हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, लगभग दस से बीस दस नंबर का तो बड़े आराम से इसमें से हमारा आ ही जाता है। तो यही थी आज के बारे में सारी वीडियो, आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, जो भी कहानी होगी देखते हैं क्या होता है कैसे होता है, और आपको नेक्स्ट क्या चाहिए कमेंट करके हमें जरूर बताओ। तो तब तक के friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।